Hello dear student, good morning सभी को, वेरी गुड मॉर्निंग। तो चलो जल्दी से बताओ एक बार, ऑडिबल है सभी को क्लियरली ऑडिबल? हाँ, गुड मॉर्निंग वरुण, अमित, शमा, सभी को गुड मॉर्निंग। तो चलिए अपना जो आज सेकंड लेक्चर है मेजरमेंट का, और आप सभी को पता है कि कल पीएमएमसी वाला पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका था और आप सभी लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी कर ली होगी आप सभी लोगों ने। बट अगर नहीं भी की कोई दिक्कत नहीं है, कर जरूर लेना, क्योंकि अभी लास्ट टाइम ऐसा है ना कि जिसमें आप जितने ज़्यादा पीवाईक्यू या क्वेश्चन अगर आप लगाओगे ना, उतना ही आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्टअप होगा। वैसे हम भी आप सभी लोगों के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आफ्टर मेजरमेंट के बाद में जो है पीवाईक्यू सीरीज भी आ रही है, जिसमें हम जो है पीवाईक्यू एंड मोस्ट जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लगते हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो भी हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो आज जो हम पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं मूविंग आयरन, और साथ में जो है आपको दिख रहा होगा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक वो कौन सा है, wattmeter. तो आज के हमारे पास दो टारगेट रहेंगे, एक तो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट जो हमारा रनिंग है उसको कंप्लीट करेंगे, दूसरा हम पढ़ेंगे wattmeter के बारे में। और फिक्स है ये मान के चलना, कोई सा भी आप एग्जाम देना, मेजरमेंट में एक क्वेश्चन बताओ किस टॉपिक से हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाता है, चाहे आप गेट के एग्जाम, चाहे ई एस सी का एग्जाम, चाहे आप स्टेट जे ई का एग्जाम बात कर लो, चाहे आप ए ई का एग्जाम की बात कर लो, किसी भी एग्जाम की अगर आप बात करोगे तो एक क्वेश्चन जो है वो फिक्स है, एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, और वो टॉपिक है हमारे पास में wattmeter. तो यानी कि wattmeter जो है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब पीएमएमसी से कोई जरूरी नहीं किया है, मतलब पीएमएमसी से हो सकता है कि मे बी एक आध क्वेश्चन नहीं भी आए, बट wattmeter से तो आना ही आना है। और wattmeter जो है वो हम आज पूरा कंप्लीट कर लेंगे, wattmeter आज की क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर आपको एक अपना मार्क्स सिक्योर करना है आज की टू our की क्लास में, तो फिक्स आप अपना जो है एक मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जल्दी से बताओ सभी एक्साइटेड हैं? तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे कौन सा वाला टॉपिक पढ़ेंगे, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट। जल्दी से बताओ मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट मैंने आपको कल पढ़ाया था, क्या मेजर करता है moving iron instrument, A C value या D C value? Moving iron instrument क्या मेजर करता है? तो मैंने आपको बोला था मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट जो है एसी एंड डीसी जो है वो दोनों ही मेजर करता है ना। ओनली ऐसा नहीं कि ओनली एसी मेजर करेगा या ओनली डीसी, दोनों मेजर करेगा। और दोनों मेजर करेगा इसका मतलब क्या होगा, वो आरएमएस वैल्यू मेजर करेगा। तो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट का मैंने आपको डायग्राम जो है कुछ इस तरह से बनवाया था। यहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे moving iron instrument, moving iron instrument, moving iron instrument. चलिए मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट की अगर हम बात करें तो देखो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट के अंदर यहाँ पर नाम से पता लग रहा है कि एक तो आयरन होगी और वो आपके पास में मूव करेगी, तो ये हमारे पास में एक आयरन है। और इसके अलावा यहाँ पर क्या होगा, एक कोयल होगी, यहाँ पर एक कोयल होगी, और ये आपके पास में आयरन है, इस पर क्या होगा, पॉइंटर होगा, और यहाँ पर स्केल होगी। कुछ इस तरह का हमारा कॉन्फ़िगरेशन रहेगा।
अगर मान लो इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि आपका मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट वर्क कर रहा है और सडनली अगर मान लो उसकी कंट्रोल स्प्रिंग जो है वो डैमेज हो जाए तो बताओ पॉइंटर कितना रीड करेगा। ये क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। जल्दी से बताओ, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट वर्क कर रहा है और सडनली अगर उसकी कंट्रोल स्प्रिंग अगर डैमेज हो जाती है तो पॉइंटर कितना रीड करेगा। जैसे यहां पर कॉइल जो है इसको आप सप्लाई दोगे, करंट यहां से फ्लो होगा और फ्लक्स यहां से प्रोड्यूस होगा। क्या आंसर आएगा जल्दी से बताओ, क्या आंसर आएगा? जीरो आएगा या फिर ऑप्शन में आपको ऐसा दिया होगा या तो जीरो दिया होगा, एक दिया होगा आपके पास में फुल स्केल रीडिंग दिया होगा, एक दिया होगा beyond the full scale reading जिसको इनफाइनाइट रीडिंग भी हम बोल के चलते हैं। तो आंसर क्या आएगा कि ध्यान रखना, अगर आप सप्लाई दोगे यहां पर करंट फ्लो होगा, फ्लक्स प्रोड्यूस होगा और फ्लक्स प्रोड्यूस होगा तो यहां पर टॉर्क लगेगा इस पॉइंटर पर। लेकिन इस बार ध्यान रखना, इस बार जो हमारी स्प्रिंग है वो इस कॉइल के सीरीज में नहीं है, जबकि पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट में जो हमारी स्प्रिंग होती है वो कॉइल के सीरीज में होती है। यहां पर ये कॉइल के सीरीज में नहीं है। इसका मतलब है अगर आपकी कंट्रोल स्प्रिंग अगर डैमेज हो भी गई तो यहां पर ये करंट और ये सप्लाई और ये फ्लक्स प्रोड्यूस होगा ही होगा, टॉर्क लगेगा ही लगेगा, यानी कि डिफ्लेक्टिंग टॉर्क तो अभी भी रहेगा, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क अभी रहेगा, लेकिन जो कंट्रोलिंग टॉर्क है वो जीरो हो जाएगा। तो बताओ पॉइंटर कहां चला जाएगा, beyond the full scale reading. तो आंसर क्या आएगा, beyond the full scale reading जो है वो करेक्ट आंसर है। तो जिसने भी जीरो आंसर दिया है वो नहीं होगा, आंसर क्या आएगा, beyond the full scale reading जो है आंसर रहेगा। तो चलिए यहां पर हम एक पॉइंट लिखते हैं, पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट क्या मेजर कर सकता है, सॉरी मूविंग आयरन, यहां लिख देना मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट लिख देना, it can measure, M I can measure can measure both A C and D C value, both A C and D C, और यहां पर ब्रैकेट में आप लिख देना आरएमएस। एसी और डीसी का जो कॉम्बिनेशन है वो क्या होता है, आरएमएस वैल्यू जो है वो आपका आंसर रहेगा। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें तो जो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट है, कल मैंने आपको कल मैंने आपको इसका डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला बताया था। टीडी जो होता है वो क्या होगा, वो होगा half I square into D L by D theta. तो ये हमारे पास में क्या होगा, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क। ये हमारे पास में क्या होगा, deflecting torque half I square D L by D theta हमारे पास में रहेगा। अब अगर हम बात करें यहाँ पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क में, तो कल मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर स्प्रिंग जो है वो क्या करेगी, कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड कराएगी। तो टीसी इक्वल टू क्या होगा, के थीटा होगा। और एट बैलेंस कंडीशन पर अगर हम बात करें, एट बैलेंस कंडीशन पर जो है, एट बैलेंस कंडीशन पर के थीटा जो होगा वो हमारे पास में half I square into D L by D theta हमारे पास में रहेगा। तो देखो थीटा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, आई स्क्वायर, और theta directly proportional to I square है, इसका मतलब यहां पर स्केल जो होगी वो क्या होगी हमारे पास में, नॉन लीनियर स्केल होगी। और यहीं पर हमने क्लास को एंड किया था, नॉन लीनियर स्केल।
बट आपको एग्जाम में यहां आप मुझे बताओ, आपने लेबोरेटरी में लेबोरेटरी में जितने भी आप लोगों ने अमीटर देखे हैं मेजोरिटी या वोल्ट मीटर देखे हैं, वो कौन से थे? वोल्ट मीटर की बात नहीं कर रहा हूं ना, मेजोरिटी ऑफ मीटर जो है आपको बताया लेबोरेटरी में एसी सप्लाई आती है, वो मूविंग आयरन थे। लेकिन आपने देखा होगा उसकी जो स्केल होती है लैब में जितने भी हम मीटर देखते हैं उनकी स्केल लीनियर होती है। तो यहां पर एग्जामिनर आपको क्वेश्चन ये पूछेगा कि कंडीशन फॉर लीनियरिटी क्या होगी, जल्दी से बताओ। आपसे एग्जामिनर पूछेगा कंडीशन फॉर लीनियरिटी जो है वो क्या होगी, जल्दी से बताएंगे क्या आंसर होगा। अगर आपको यहां पर लीनियर स्केल बनानी है तो लीनियर स्केल बनाने के लिए कंडीशन क्या होगी? कुछ बोल रहे हैं सर लीनियर स्केल, बेटा लीनियर नहीं होगा, नॉन लीनियर स्केल होगी ना, theta directly proportional to I square है, नॉन लीनियर स्केल होगी। तो यहां पर आंसर क्या आएगा? लीनियरिटी की अगर आपको कंडीशन पूछ ली जाए, अगर ये क्वेश्चन अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले तो आपका आंसर आएगा theta into D L by D theta जो है वो क्या रहना चाहिए, वो ध्यान रखना कांस्टेंट रहना चाहिए। Theta into D L by D theta जो है वो कांस्टेंट अगर होता है तो हम क्या बोलेंगे, हमारी जो स्केल है वो लीनियर हो जाएगी। तो ये कंडीशन फॉर लीनियरिटी होगी। ये भी बहुत बार एग्जाम्स के अंदर आपको क्वेश्चन जो है पूछा गया है, याद कर लेना कंडीशन। अब कैसे आई उस पर नहीं जाना है, बस आपको ये पॉइंट जो है वो याद रखना है कंडीशन फॉर लीनियरिटी के लिए। नेक्स्ट, इसके बाद में आपको एग्जामिनर कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, फॉर एग्जांपल आपसे बोल देगा x of t is equal to two plus four sine omega t plus thirty degree is passing through moving iron instrument. तो बताओ मूविंग आयरन की रीडिंग क्या होगी। अगर आपसे बोल दिया जाए कि ये जो हमारे पास में सिग्नल है वो मूविंग आयरन से पास आउट होगा, तो बताओ मूविंग आयरन की रीडिंग कितनी होगी। अब मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट क्या मेजर करता है, आपको सभी को पता है कि moving iron instrument R M S value measure करता है। तो बस आपको ये बताना है कि इसकी जो आरएमएस रीडिंग होगी वो क्या होगी। क्या आंसर आएगा, क्या आंसर आएगा? तो ध्यान रखना आरएमएस अगर आपको कभी भी निकालना हो, आरएमएस कभी भी निकालना हो तो यहां पर जो है जो डीसी वैल्यू दे रखी है उसका आप स्क्वायर कर देना, प्लस यहां पर जो एसी वैल्यू दे रखी है उसका स्क्वायर करके डिवाइड बाय टू कर लेना। अगर मान लो यहां पर एक सिग्नल और होगा, मान लो eight sine omega t plus sixty degree, अगर एक सिग्नल और होगा टू ओमेगा टी कर लो यहां पर, तो क्या करना, तीसरा वाला जो साइनोसोडल सिग्नल है उसकी भी पीक वैल्यू का स्क्वायर करके डिवाइड बाय टू कर लेना और रूट ले लेना, है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन जो है आप कर सकते हो, बहुत सिंपल लैंग्वेज में आप इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप दे सकते हैं। तो ये आपके पास में फॉर्मेट रहेगा आरएमएस निकालने का। लेकिन हाँ, बहुत बार एग्जामिनर आपको ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछकर वो आपको एग्जामिनर आजकल इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेता है कि बताओ ये हमारे पास में एक सिग्नल है, ये हमारे पास में एक सिग्नल है, बताओ ये मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट से पास आउट हो रहा है, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट की रीडिंग क्या होगी, टू फोर सिक्स, और यहां पर कुछ भी हमारे पास में ए नोट हमें दे देगा।
और ये बोल देगा कि ये जो सिग्नल है ये एक सॉफ्ट सिग्नल क्या है, पीरियोडिक सिग्नल है, वैसे भी दिख रहा है टाइम पीरियड के बाद में वैल्यू रिपीट कर रहा है। तो जल्दी से बताओ इस सिग्नल की जो है आर एम एस वैल्यू क्या होगी। अगर मान लो कभी भी ऐसा क्वेश्चन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इस सिग्नल की रीडिंग क्या होगी, तो देखो आर एम एस निकालना है। और ये याद रखो कि जो शार्टूथ सिग्नल है, शार्टूथ सिग्नल है या ट्रायंगुलर सिग्नल है, अगर मान लो इसकी जगह ट्रायंगुलर सिग्नल भी दे दे, अगर आपको अगर मान लो इसकी जगह आपको जो है ट्रायंगुलर सिग्नल भी दे दिया जाए, इस तरह का सिग्नल दे दे, कोई दिक्कत नहीं, उससे टेंशन नहीं लेना है। शार्टूथ सिग्नल ट्रायंगुलर की जितने भी शेप हैं उसकी आर एम एस वैल्यू होती है A naught by root three, याद रख लेना। इसकी आर एम एस वैल्यू क्या होगी, A naught by root three होगी। तो अगर आपको कभी पूछेगा इसके ऊपर आंसर तो A naught by root three आपको आंसर लगाना है। क्या आंसर होगा, A naught by root three. हाँ करेक्ट आंसर है, सभी का एकदम सही आंसर है। शार्टूथ सिग्नल हो चाहे ट्रायंगुलर सिग्नल हो, कोई भी सिग्नल अगर वो बना ले तो हमारा आंसर क्या होगा, A naught by root three होगा। कोई जरूरी नहीं कि वो ऐसा सिग्नल बनाए, ट्रायंगुलर में वो ऐसा भी बना सकता है ना, वो ट्रायंगुलर में इस तरह का सिग्नल भी बना सकता है। अगर उसके ऊपर डिपेंड करता है एग्जामिनर के ऊपर कि वो क्वेश्चन कैसा बनाना चाह रहा है, वो ऐसा भी बना सकता है। अगर आपसे ऐसा सिग्नल बना के पूछ ले तो भी आंसर वही होगा, है ना, तो भी आंसर आपके पास में सेम ही रहेगा। तो रिजल्ट याद रख लेना, क्योंकि इंटीग्रेशन वहां पर आप नहीं कर पाओगे, इतना टाइम आपके पास में नहीं होगा। आपको ये रिजल्ट डायरेक्टली याद रहना चाहिए, इस तरह की शेप या ऐसा दे दिया जाए या ऐसा दे दिया जाए। एवरेज निकालने में कोई दिक्कत नहीं है, एवरेज तो आप area divide by time period करके निकाल लोगे, लेकिन हमें निकालना है आर एम एस और इंटीग्रेशन में टाइम बहुत लगता है, तो उतना टाइम हमारे पास में नहीं होगा एग्जाम हॉल में, तो हम इस तरीके से सॉल्व करेंगे। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके बाद में, जल्दी से बताओ यहां पर जो है डैम्पिंग टॉर्क कौन प्रोवाइड कराएगा, जल्दी से बताएंगे। अगर आपसे पूछ लिया जाए मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट में डैम्पिंग टॉर्क कौन प्रोवाइड कराएगा, डैम्पिंग सिस्टम जो है कौन सा होगा, एडी करंट डैम्पिंग होगा, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग होगा, फ्लूइड फ्रिक्शन डैम्पिंग होगा, क्या आंसर रहेगा? स्क्वायर का भी बताना है, चलिए स्क्वायर का भी बता देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। स्क्वायर वेव सिग्नल हो तो कुछ भी नहीं है, आर एम एस वैल्यू N O T होती है ना। स्क्वायर वेव सिग्नल मान लो अगर ये हमारे पास में कुछ इस तरह का सिग्नल है, अगर मान लो कुछ इस तरह का सिग्नल है स्क्वायर वेव सिग्नल, अगर मान लो एग्जामिनर कुछ इस तरह का सिग्नल आपको दे दे तो आंसर क्या आएगा, यहाँ जो एनोट है और अगर मान लो माइनस एनोट है तो इसका आर एम एस जो है आंसर जो है क्या आएगा, वो क्या आएगा, वो एनओटी आएगा, एनओटी आएगा आर एम एस निकालना हो तो। नेक्स्ट चलिए डैम्पिंग टॉर्क कौन प्रोवाइड कराएगा, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पर एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग अपन यूज करते हैं, करेक्ट आंसर है एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग जो है वो हम यूज करेंगे, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग हम यूज करेंगे। लेकिन एग्जामिनर यहाँ पर ये बोलेगा कि बताओ यहाँ पर एडी करंट डैम्पिंग क्यों यूज नहीं करते हैं। एग्जामिनर ये क्वेश्चन पूछता है कि मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट के अंदर या डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट में हम एडी करंट डैम्पिंग क्यों यूज नहीं करते हैं, यहां पर हम जो है एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग क्यों यूज करते हैं, जबकि हमारे पास में एडी करंट डैम्पिंग सबसे बेस्ट डैम्पिंग का मेथड होता है, ये यूज क्यों नहीं करते हैं, जल्दी से बताओ।
यहां पर जो है हमने एडी करंट डैम्पिंग यूज क्यों नहीं किया? तो इसका आंसर ये होगा कि यहां का जो ऑपरेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होता है वो वीक होता है। जो ऑपरेटिंग मैग्नेटिक फील्ड वीक होता है और अगर एडी करंट डैम्पिंग प्रोड्यूस करना है तो उसके लिए एक परमानेंट मैग्नेट प्लेस करनी पड़ेगी और वो परमानेंट मैग्नेट जो हमारे मेन मैग्नेटिक फील्ड को डिस्टॉर्ट कर देगी, है ना। क्या होगा हमारे पास में, because of low magnetic field. हाँ एकदम सही आंसर है। हमारा जो ऑपरेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होता है वीक मैग्नेटिक फील्ड होता है और एडी करंट डैम्पिंग के लिए परमानेंट मैग्नेट अगर हम प्लेस करते हैं तो वो हमारे मेन मैग्नेटिक फील्ड को डिस्टॉर्ट कर देगा, इसीलिए हम यहाँ पर एडी करंट डैम्पिंग यूज नहीं करते हैं, ये रीजन होगा। तो अगर कभी पूछ ले तो ये आप आंसर लगा सकते हो। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जल्दी से बताओ इसके ड्रॉबैक्स क्या है। अगर आपसे बोल दिया जाए कि इसके जो ड्रॉबैक है वो क्या होंगे, ड्रॉबैक जो है वो क्या होंगे। अगर ड्रॉबैक के बारे में कभी अगर आपको एग्जामिनर पूछे कि बताओ इसका ड्रॉबैक क्या है, तो हमारा आंसर क्या होगा समझना। ड्रॉबैक जो है सबसे पहला तो ड्रॉबैक इसका ये होगा कि नॉन लीनियर स्केल होगी। सबसे पहला ड्रॉबैक क्या होगा, तो यहां पर नॉन लीनियर स्केल होगी, ध्यान रखना नॉन लीनियर स्केल होगी, नॉन लीनियर स्केल होगी। सेकंड अगर हम बात करें नॉन लीनियर स्केल के बाद में अगला ड्रॉबैक क्या होगा बताओ, तो यहां पर जो है हमारे पास में एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जिसको हम बोलते हैं स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड का क्या होगा इफेक्ट होगा, तो error due to stray magnetic field आएगी। यहां पर क्या होगा, error due to error due to stray field, stray field की वजह से क्या होगी, एरर होगी। नेक्स्ट यहां पर अगर हम बात करें थर्ड फ्रीक्वेंसी की वजह से हमारे पास में एरर होगी, फ्रीक्वेंसी एरर होगी। नेक्स्ट यहां पर अगर हम बात करें तो यहां आपको एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछेगा कि इसको हम एसी मेजर करने के लिए यूज करते हैं, लेकिन देखो एसी की फ्रीक्वेंसी पचास भी हो सकती है, सौ भी हो सकती है, दो सौ भी हो सकती है। आपने रेडियो अगर सुना होगा, सभी को पता है पहले आपका फेवरेट होता था एफ एम पर आपको क्या करना है, गाने सुनना है, मेगा हर्ट्ज में भी होती है। तो आप मुझे बताओ, आपसे पूछेगा मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट को कितनी फ्रीक्वेंसी तक हम यूज करते हैं, कितनी फ्रीक्वेंसी तक हम यूज करते हैं आर एम एस वैल्यू को मेजर करने के लिए। ये क्वेश्चन बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। स्ट्रे फील्ड क्या है, बाहर से जो एक्स्ट्रा फील्ड आएगा, एक्सटर्नल फील्ड आकर लिंक करेगा, उसको हम स्ट्रे फील्ड बोलते हैं। मतलब मेन फील्ड के अलावा जो फील्ड है वो स्ट्रे में कंसीडर किया जाता है। तो आंसर क्या आएगा, वन ट्वेंटी फाइव हर्ट्ज। तो नेक्स्ट पॉइंट लिख देना, this instrument is used, this instrument is used is used up to up to one twenty five hertz frequency, one twenty five hertz frequency for R M S measurement, for R M S measurement. तो आरएमएस measurement के लिए हम यहां तक यूज करते हैं, इसको यूज करते हैं। लेकिन आप मुझे बताओ फॉर हायर फ्रीक्वेंसी के लिए हम क्या यूज करेंगे? अगर आपसे पूछ लिया जाए फॉर हायर फ्रीक्वेंसी के लिए हम क्या यूज करेंगे, कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे, क्योंकि one twenty five hertz frequency normally power frequency की रेंज में आती है ना।
अच्छा एनर्जी लो लग रही है, नहीं नहीं एनर्जी लो नहीं है बेटा, एनर्जी वही है। चलिए तो यहां से अगर हम बात करें हायर फ्रीक्वेंसी के केस में हम क्या यूज करेंगे, तो हम यूज करते हैं यहां पर थर्मल इंस्ट्रूमेंट, जिसमें हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट या थर्मोकपल जो है वो हो सकता है। तो यहां पर हम यूज करते हैं, ध्यान रखना, थर्मल इंस्ट्रूमेंट, थर्मल इंस्ट्रूमेंट या फिर क्या होगा हमारे पास में, उसी का आप एग्जाम्पल लिख सकते हो हॉट वायर, हॉट वायर या फिर क्या होगा आप लिख सकते हो थर्मोकपल। थर्मोकपल जो है वो हम यूज करते हैं हायर फ्रीक्वेंसी में। अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि हायर फ्रीक्वेंसी में आरएमएस मेजर करना है तो या तो हॉट वायर या थर्मोकपल आप यूज कर सकते हो। ध्यान रखना ये दोनों भी क्या मेजर करते हैं, आरएमएस ही मेजर करते हैं। हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट भी आरएमएस मेजर करता है और आपके पास में थर्मोकपल है वो भी आरएमएस ही मेजर करेगा। तो आंसर इनका भी आरएमएस ही आएगा, ऐसा नहीं कि ये एवरेज मेजर करेंगे, नहीं आरएमएस मेजर करेंगे, क्योंकि मैं बोल रहा हूं कि आरएमएस मेजर करने के लिए हायर फ्रीक्वेंसी में ये इंस्ट्रूमेंट आएगा। नेक्स्ट, अब आपसे पूछेगा, यहां पर आपसे पूछ लिया जाएगा for P M M C, sorry sorry for moving iron ammeter में ना, फॉर मूविंग आयरन अमीटर के अंदर आपको बोलेगा एरर ड्यू टू फ्रीक्वेंसी को एलिमिनेट करना है, उसके लिए कंडीशन क्या होगी। देखो यहां पर हमारे पास में क्या है, ये हमारे पास में क्या है, मीटर है, ये मीटर है, जिस मीटर का जो इंडक्टेंस है, जो मीटर का इंडक्टेंस है वो एल एम है, मीटर का रेजिस्टेंस है वो आर एम है, शंट ब्रांच का रेजिस्टेंस आर एस एच है, इंडक्टेंस क्या है एल एस एच है। आपसे बोलेगा बस यहां पर एग्जामिनर कि इस इंस्ट्रूमेंट में condition to eliminate error due to frequency क्या होगी। अगर आपको condition to eliminate error due to frequency अगर पूछ ले तो क्या आंसर लगाओगे, Condition to eliminate error due to frequency. चलिए सोनिया का आंसर आ रहा है sir, shunt branch time constant equal to meter time constant, providing shunt coil with parallel. हाँ देखो ये तो हम शंट कोइल अपन बना रहे हैं रेंज को बढ़ाने के लिए, बट आपको क्वेश्चन रेंज वाला नहीं पूछेगा। यहां से क्वेश्चन पर बात करेंगे हम, क्वेश्चन पूछेगा फ्रीक्वेंसी की एरर को एलिमिनेट करना है, क्या करोगे। तो ध्यान रखना टाइम कांस्टेंट, देखो आपको सभी को पता होगा, नेटवर्क में आपने पढ़ा होगा कि आर एल सर्किट का टाइम कांस्टेंट होता है एल बाई are, यहां पर भी टाइम कांस्टेंट होगा एल बाई are. तो एक काम करते हैं, अगर टाइम कांस्टेंट की मैं बात करूंगा तो ये L S H divide by R S H जो होगा वो L M divide by R M के बराबर होगा। मतलब शंट ब्रांच का जो टाइम कांस्टेंट है और जो मीटर का टाइम कांस्टेंट है, अगर दोनों बराबर हो जाते हैं तो हमारे पास में error due to frequency eliminate हो जाएगी। तो ये हमारे पास में क्या होगा, ध्यान रखना, condition to eliminate, condition to eliminate, condition to eliminate error due to frequency, error due to frequency, error due to frequency, ये मूविंग आयरन अमीटर के अंदर है। लेकिन मान लो अगर मुझे यही मूविंग आयरन वोल्ट मीटर में पूछ लिया जाए, एम आई वोल्ट मीटर की अगर मैं बात करूं तो मूविंग आयरन वोल्ट मीटर में अगर आपसे पूछेगा कि यहां पर एरर ड्यू टू फ्रीक्वेंसी क्या होगी, जैसे मान लो ये मल्टीप्लायर रेजिस्टेंस हमने लगाया है, ये हमारा मीटर है और यहाँ पर मीटर का रेजिस्टेंस एल एम है, ये हमारे पास में आर एम है, यहाँ पर हमने जो कैपेसिटेंस वो लगा दिया है सी, ये आर एस है। तो देखो यहां पर अगर आपसे पूछ लेना कि हमें क्या करना है, एरर ड्यू टू फ्रीक्वेंसी को हमें एलिमिनेट करना है, तो बताओ क्या करेंगे हम इसके अंदर, इसके लिए कंडीशन क्या होगी बताओ। हाँ, सी is equal to क्या होगा, L P divide by R square, L P divide by R square, एकदम सही आंसर है Umesh. C is equal to क्या होगा, एल पी डिवाइड बाय जो है वो आर स्क्वायर हमारे पास में कंडीशन रहेगी। पॉइंट फोर वन प्रैक्टिकली रहेगा, ठीक है। पॉइंट फोर वन जो है अगर आपको दिया गया होगा तो प्रेशर जो भी हमारे पास में L divide by R square आप कर लीजिए, तो ये हमारे पास में क्या होगा, ये कंडीशन होगी प्रैक्टिकली। तो ये ऑप्शन में दिया हो तो ये लगा देना, तो ये भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ध्यान रखना। मैं बस ये बात कर रहा हूँ कि क्वेश्चन क्या पूछेगा, आंसर आपको क्या लगाना है, ये डेरिवेशन से सारी चीजें आती है तो डेरिवेशन की नीड नहीं है, बस आप इन सभी पॉइंट को याद रखना। नेक्स्ट अब हम आते हैं मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट के अंदर जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो लगभग सारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम बात करते हैं किस पर, मूविंग आयरन के बाद में जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, जहां से क्वेश्चन आता है वो होगा डायनामोमीटर, डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट। अगर डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट में अगर हम बात करें, dynamometer type instrument, dynamometer type instrument, देखो डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट का एक और नाम होता है, मैंने आपको बोला था ई एम एम सी, इसको अपन क्या बोलते हैं, electromagnet moving coil, E M M C instrument. अब देखो यहां पर आपको दो चीज पता लग रही है ना, कौन सा ये ऑप्शन में ना हो, पॉइंट फोर वन ना हो तो फिर आप L P divide by R square लगा देना है ना। हाँ, एल पी एफ में जो कंडीशन आती है दोनों में सेम ही आती है ना, दोनों में सेम ही आती है, तो वो आंसर हमारे पास में सेम ही रहेगा ना। चलिए समझना, देखो मैंने क्या बोला, ई एम एम सी इंस्ट्रूमेंट है। अब यहां से आप डिटेल में पढ़ते हैं क्योंकि फिक्स यहां से एक क्वेश्चन आएगा और एक क्वेश्चन जो है वो अपने को सिक्योर करना है, तो अच्छे से डिटेल में इसको रिवाइज करना पड़ेगा। तो चलिए हम आते हैं, ई एम एम सी का मतलब क्या है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है, कोयल होगी और जब उस कोयल में करंट फ्लो होगा तो वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, तो वो होगी इलेक्ट्रोमैग्नेट। दूसरी हमारे पास में क्या होगी, एक होगी मूविंग कॉइल होगी, तो ये हमारे पास में क्या है, मूविंग कॉइल होगी, तो पॉइंटर मूविंग पार्ट्स पर होगा। कुछ इस तरह का कंस्ट्रक्शन हमारे पास में रहेगा, यानी कि जो डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट है उसमें देखो दो कॉइल हमें यूज करनी पड़ रही है, कौन कौन सी, एक है इलेक्ट्रोमैग्नेट जिसमें करंट फ्लो होकर वो फ्लक्स प्रोड्यूस करे, दूसरी हमारे पास में क्या है, मूविंग कॉइल है। तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है, दूसरी हमारे पास में मूविंग कॉइल से, तो इलेक्ट्रोमैग्नेट मूविंग कॉइल यहां पर दो है, तो आपको एग्जामिनर पूछेगा कि बताओ उसमें कितनी कॉइल होती है, तो ई एम एम सी इंस्ट्रूमेंट में दो कॉइल होती है, जिसमें से इलेक्ट्रोमैग्नेट वाली जो कॉइल होती है वो उसको हम बोलते हैं फिक्स्ड कॉइल है, ये हमारे पास में फिक्स्ड कॉइल होती है। और ये कौन सी कॉइल होगी, ये होगी हमारे पास में मूविंग कॉइल।
क्लियर समझ में आ गया? एक होगा फिक्स्ड कॉइल और दूसरा हमारे पास में क्या रहेगा, मूविंग कॉइल रहेगा। तो यहां पर दो कॉइल होगी, one is fixed coil and another is moving coil. तो यहां पर ध्यान रखना, फिक्स्ड कॉइल जहां पर है उस पर main magnetic field fixed coil में प्रोड्यूस होता है, फिक्स्ड कॉइल में ही मेन मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। तो यहां पर लिख देना it is consist of it is consist of two coil, it is consist of two coil, consist of two coil, one is fixed coil, one is fixed and another is moving, one is fixed and another जो है वो क्या होगी हमारे पास में is moving. तो अनदर जो है वो मूविंग कॉइल होगी। अब देखो फिक्स्ड कॉइल है और ये मूविंग कॉइल है, मान लो अगर इसका इंडक्टेंस एल वन है, यहां पर इंडक्टेंस एल टू है, दोनों के बीच का म्यूचुअल इंडक्टेंस एम है, तो आपसे पूछेगा बताओ ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट। जल्दी से बताओ मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट जो है वो किस प्रिंसिपल पे काम करता है। देखो ये करंट कॉइल और प्रेशर कॉइल कुछ आंसर बोल रहे हैं सर करंट कॉइल और प्रेशर कॉइल। बेटा current coil pressure coil word जो है वो सिर्फ wattmeter में यूज करते हैं। अभी मैंने यहां पर wattmeter की बात नहीं की, मैंने सिर्फ लिखा डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट। और डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट में तीन टाइप के इंस्ट्रूमेंट हम पढ़ने वाले हैं। कौन कौन से? एक होगा हमारे पास में वोल्ट मीटर, एक हम पढ़ेंगे वोल्ट मीटर, दूसरा हम पढ़ेंगे अमीटर, दूसरा हम पढ़ेंगे अमीटर और तीसरा हम पढ़ेंगे wattmeter. क्या होगा? Ammeter, voltmeter and wattmeter. तो ये तीन मीटर हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर। तो तीन मीटर हम पढ़ेंगे। तो अभी मैं उस किसी एक स्पेसिफिक मीटर की बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक जनरल टाइप की बात कर रहा हूं ना। जनरली यहां पर दो कॉइल होगी, एक फिक्स्ड कॉइल एक मूविंग कॉइल, और यहां पर म्यूचुअल फ्लक्स जो है दोनों कॉइल के बीच का होगा, इसलिए ये किस पे काम करता है, म्यूचुअल इंडक्टेंस के प्रिंसिपल पे काम करता है। तो यहां पर लिख देना next point, it works on the principle of mutual inductance, it works on principle of mutual inductance, principle of mutual inductance, mutual inductance. तो ये म्यूचुअल इंडक्टेंस के प्रिंसिपल पर जो है वो काम करेगा। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें तो यहां पर आपको एग्जामिनर ये क्वेश्चन पूछेगा। देखो यहां पर तीन चीज हम पढ़ेंगे, कौन कौन सा? एक हम पढ़ेंगे अमीटर, वोल्टमीटर एंड wattmeter. तो मैं सबसे पहले यहां पर जो है wattmeter पर जाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप ये बताओ यहां पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है। यहां पर अगर आपसे पूछ लिया जाए डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, तो यहां पर जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होगा टीडी, वो क्या रहेगा ध्यान रखना, I one into I two into cos of alpha into D M by D theta, D M by D theta. ये हमारे पास में डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला रहेगा। बहुत बार आपके एग्जाम्स में ये फॉर्मूला लिखकर बस ये पूछा गया है कि बताओ ये डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला किसके अंदर होता है। तो ये फॉर्मूला रहेगा हमारे पास में डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट के अंदर। I one I to क्या है ध्यान रखना, I one जो है वो फिक्स्ड कॉइल का करंट है, आई टू क्या है मूविंग कॉइल का करंट है। I one और आई टू क्या है, ये फिक्स्ड कॉइल करंट है, मूविंग कॉइल करंट है।
अल्फा क्या है, तो अल्फा है I one और आई टू दोनों के बीच का क्या होगा, एंगल डिफरेंस। यहां पर ध्यान रखना I one current है वो जो है वो क्या है, फिक्स्ड कॉइल करंट है, fixed coil current, fixed coil current. And दूसरा हमारे पास में क्या होगा, ये होगा moving coil current, moving coil current होगा, मूविंग कॉइल करंट होगा। और अल्फा जो होगा वो angle between, angle between I one and I two. क्या बोला मैंने, I one और आई टू के बीच का जो है वो एंगल रहेगा। स्क्रीनशॉट लेने दीजिए, ग्रुप में कोई पीडीएफ सेंड नहीं करता है बेटा। ग्रुप में पीडीएफ अगर मान लो नहीं भी आ रही है, आप एप्लीकेशन पे जाकर वहां से कलेक्ट कर सकते हो। मेरे अकॉर्डिंग एप्लीकेशन पर आपको पीडीएफ मिल जा रही होगी। जल्दी से एक बार बाकी सभी स्टूडेंट जो है ये बताओ, एप्लीकेशन पर मिल रही है ना पीडीएफ आपको टाइम टू टाइम? अगर आपको आफ्टर क्लास एंड होने के बाद में I think मेरे हिसाब से विद इन वन आवर में आपको पीडीएफ जो है एप्लीकेशन पर मिल जाती है। क्योंकि अभी आप स्क्रीनशॉट लोगे फिर मोबाइल से स्क्रीनशॉट से पढ़ने मजा भी नहीं आएगा, वहां पर पूरी एज it is P D F मिल जाएगी, आप रिवीजन कर लेना, ठीक है। मिल रही है, चलिए ठीक है, फिर आराम से वहां वहां से आप डाउनलोड कर लो। अभी फिलहाल थोड़ा सा समझने में फोकस करो, नहीं तो क्या होगा अपना दिमाग जो है वो स्क्रीनशॉट पर रहेगा, है ना। अब स्क्रीनशॉट वाला टाइम नहीं गया, बस हमें को यहाँ पर जो है ना जो चीजें मैं बता रहा हूँ बस दिमाग में फिट करना है। मैं तो बोल रहा हूँ कि जरूरत भी नहीं होनी चाहिए नोट्स की भी, बस यहाँ पर रिवीजन कर लो, दिमाग में फिट हो जाए कि अच्छा ये पॉइंट है, ये आंसर लगाना है, बस ऐसा क्वेश्चन हमें करना है ना। चलिए तो देखो यहां पर अगर हम बात करें तो मैंने क्या बोला, ये हमारे पास में डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होगा। अल्फा जो है वो ध्यान रखना एंगल बिटवीन I one और आई टू हमारे पास में रहेगा। तो ये जो फॉर्मूला है ये एक एवरेज डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का है। किसका फॉर्मूला है, ध्यान रखना average deflecting torque, average deflecting torque का फॉर्मूला होगा। एवरेज डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जो है उसका फॉर्मूला रहेगा। चलो अब आपसे बोल दिया जाएगा कि यहां पर स्केल बताओ लीनियर होती है या नॉन लीनियर। अगर आपसे पूछ लिया जाए इसमें स्केल लीनियर होगी या नॉन लीनियर, तो अब यहां पर डिपेंड करेगा कि वो अमीटर है या वोल्ट मीटर है या watt meter है। अगर अमीटर और वोल्ट मीटर है तो स्केल नॉन लीनियर होगी, अगर watt meter है तो स्केल लीनियर होगी। अपन बात करेंगे आगे जाने के बाद में ना। तो देखो यहां पर डैम्पिंग टॉर्क कौन प्रोवाइड कराता है, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग ही होगा। तो यहां पर लिख देना डैम्पिंग टॉर्क की अगर मैं बात करूं, डैम्पिंग जो है, डैम्पिंग टॉर्क है वो क्या रहेगा हमारे पास में, तो डैम्पिंग टॉर्क है वो एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग रहेगा, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग रहेगा, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग जो है वो रहेगा। नेक्स्ट इसके बाद में अगर हम बात करें अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होगा, यहां पर आपसे पूछेगा इसको हम कितनी फ्रीक्वेंसी तक हम यूज करते हैं, तो ध्यान रखना इसे भी सिर्फ एक सौ पच्चीस हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी तक यूज किया जाता है। इसको हम कहां तक यूज करते हैं, only up to one twenty five hertz frequency तक यूज करते हैं। तो इसका आंसर भी क्या होगा, used up to used up to one twenty five hertz frequency, एक सौ पच्चीस हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी तक ही हम क्या करते हैं, इसे यूज करते हैं। यानी कि मूविंग आयरन और दोनों की कंडीशन सेम है। मूविंग आयरन और दोनों की कंडीशन जो है वो हमारे पास में क्या रहेगी, सेम रहेगी, दोनों को सेम फ्रीक्वेंसी तक हम यूज करते हैं। इसके बाद में अगर हम नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट पर हम स्टार्ट करते हैं हमारा wattmeter. और अब यहां से फोकस कर लेना सभी, है ना, wattmeter. चलिए जल्दी से बताओ, डायनामोमीटर टाइप wattmeter जो है, पहले अगर हम बात करें तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है वो क्या होता है, ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होता है ना, ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होता है। अगर आपसे कभी पूछ ले कि बताओ यहाँ पर ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट कौन सा है, डायनोमीटर टाइप wattmeter जो है वो एक ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ए सी और डी सी के लिए अलग अलग कैलिब्रेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अगर आप एक बार कैलिब्रेट कर देते हो तो आप दूसरी क्वांटिटी विदाउट फर्दर मॉडिफिकेशन या विदाउट फर्दर कैलिब्रेशन आप मेजर कर सकते हो, है ना। अगर कुछ ना बोले तो फिर आप नॉन लीनियर लगाओगे, है ना गिरीश। अगर मान लो कुछ भी नहीं बोलता है तो नॉन लीनियर लगाओगे। क्या बोला मैंने? अगर मान लो पूछ ले कि ई एम एम सी इंस्ट्रूमेंट जो है इसकी स्केल क्या होती है, आप आंसर लगा देना नॉन लीनियर, लीनियर नहीं लगाओगे, है ना, नॉन लीनियर। चलिए, तो ये एक ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होता है, ध्यान रखना। मैंने क्या बोला, ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होगा, ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होगा, ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होगा। और देखो wattmeter का सिंबल यार सभी ने देखा होगा, यहाँ पर दो कोयल होती है wattmeter में, आप सभी ने यहाँ पर इस तरह का जो सिंबल है वो आपने देखा होगा, ये सिंबल आपने देखा होगा wattmeter का। और यहाँ पर अगर मान लो हम लोड कनेक्ट कर दें तो ये पूरा एक सर्किट हो जाएगा जिसमें आप wattmeter को कनेक्ट करते हो। अब wattmeter में यहाँ पर ये जो सिंबल मैंने बनाया है, जल्दी से बताओ ये वाली जो कोयल है इसको अपन किस नाम से बोलते हैं? तो ये जो कोयल है ये देखो आपके पास लोड है और लोड का जो करंट है वो आई होगा। अगर लोड का करंट अगर हमारे पास में आई होगा, लोड का वोल्टेज we होगा, और लोड में मान के चल रहा हूं मेरे पास में लेगिंग लोड है, लेगिंग लोड अगर हमारे पास में है जिसका पावर फैक्टर कोस फाई है, तो मैं यहां से क्या बोल सकता हूं कि इसमें ये जो कोयल होगी, इस कोयल में देखो लोड का जो करंट है ना वो इसी कोयल से होकर आएगा, इसीलिए उसको अपन क्या बोलते हैं, करंट कैरिंग कोयल। तो ये जो होगी ये क्या होगी, करंट कैरिंग कोयल होगी, करंट कैरिंग कोयल, ये जो होगी करंट कैरिंग कोयल होगी। तो करंट कोयल हमारे पास में है और ये जो है ये क्या है, प्रेशर कोयल है। प्रेशर कोयल, पोटेंशियल कोयल या वोल्टेज कोयल आप कुछ भी बोल सकते हो। इसको आप प्रेशर कोयल भी बोल सकते हो, प्रेशर कोयल भी बोल सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास में पोटेंशियल कोयल भी बोल सकते हो, पोटेंशियल कोयल भी बोल सकते हो, या फिर इसी को आप वोल्टेज कोयल भी बोल सकते हो। तो ये प्रेशर कोयल होगी। लेकिन आप मुझे बताओ करंट कैरिंग कोयल जो होती है वो कौन सी वाली कोयल होती है, फिक्स्ड कोयल या मूविंग कोयल? जल्दी से बताओ, ये जो करंट कैरिंग कोयल है ये फिक्स्ड कोयल होती है या मूविंग कोयल होती है?
नहीं, नॉन लीनियर ही सही आंसर होगा, है ना, नॉन लीनियर ही सही होगा, नॉन लीनियर ही सही होगा, है ना, लीनियर सही नहीं होगा। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पर जो करंट कैरिंग कॉइल है वो फिक्स्ड कॉइल होती है, एकदम करेक्ट आंसर है कि ये जो करंट कैरिंग कॉइल है ये क्या होगा, ये फिक्स्ड कॉइल होगी। करंट कैरिंग कॉइल है वो फिक्स्ड कॉइल होती है, और ये जो प्रेशर कॉइल है ये हमारे पास में मूविंग कॉइल होती है, ये क्या होगी, मूविंग कॉइल होगी। तो wattmeter में मैंने क्या बोला, wattmeter में दो कॉइल होगी, फिक्स्ड कॉइल और मूविंग कॉइल। फिक्स्ड कॉइल को ही अपन करंट कैरिंग कॉइल बोल के चलते हैं, मूविंग कॉइल को अपन प्रेशर कॉइल, पोटेंशियल कॉइल या वोल्टेज कॉइल अपन बोल के चलते हैं। यहां पर ये जो फिक्स्ड कॉइल है, ये फिक्स्ड कॉइल है, हम दो पार्ट, आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि wattmeter में या फिर डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट में कौन सी कॉइल को हम दो पार्ट में स्प्लिट करते हैं, तो यहां पर आपका आंसर क्या होगा, करंट कैरिंग कॉइल। हम करंट कैरिंग कॉइल जिसको हम बोलते हैं फिक्स्ड कॉइल, उसको हम दो पार्ट में स्प्लिट कर देते हैं, यानी कि यहां पर जो फिक्स्ड कॉइल होगी, अगर हम बात करें ये जो फिक्स्ड कॉइल है, इस फिक्स्ड कॉइल को हम दो पार्ट में स्प्लिट करते हैं। ये जो फिक्स्ड कॉइल है इस ये दो पार्ट में स्प्लिट होगी, पहला पार्ट रहेगा एफ सी वन और दूसरा क्या होगा F C two. Fixed coil F C one and F C two हमारे पास में रहेगा। आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये सब पूछता है कि हाई करंट एप्लीकेशन में ये जो दोनों कॉइल है या फिक्स्ड कॉइल है वो उसको कहाँ कनेक्ट करते हैं, सीरीज में या पैरेलल में। चलो जल्दी से एक बार यहाँ पर फोकस करो, है ना, किसी कोई किसी की बात नहीं मानना है, क्योंकि बेटा इस अभी जो एग्जाम जो है, अभी ये जो एग्जाम है, इस एग्जाम में आपका सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो आपका दोस्त है ना, ध्यान रखना, इस एग्जाम में कंपटीशन में सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो आपका दोस्त है, ठीक है, क्योंकि जिस दिन मान लो अगर आपके दोस्त का सिलेक्शन नहीं हुआ और आपका सिलेक्शन हो गया तो उस दिन दोस्ती यारी सब खत्म हो जाएगी, है ना, अंदर से जो फीलिंग आएगी वो अलग ही आएगी। तो इसीलिए है ना वही आपको डिस्टर्ब करेगा अभी इस टाइम पर, तो अभी दोस्तों से दूर रहना है और पढ़ाई पर ध्यान लगाना है। तो देखो यहाँ पर मैंने क्या बोला, ये जो कॉइल है ना F C one F C two, ये कहां पर पैरेलल में कनेक्ट होगी फॉर हाई करंट के लिए ना। अगर मैं बात करूं हाई करंट में, तो हाई करंट एप्लीकेशन के अंदर जो है वो क्या होगा, वो दोनों कॉइल है वो पैरेलल में कनेक्ट होगी, लेकिन हाँ लो करंट एप्लीकेशन में ध्यान रखना दोनों ही सीरीज में कनेक्ट रहती हैं। तो ये भी क्वेश्चन अगर आपको पूछ ले, आप इस तरीके से आंसर जो है वो बता सकते हो। सीरीज कॉम्बिनेशन लो करंट के लिए प्रीफर करेंगे, डेफिनेटली करेक्ट आंसर है। तो चलो यहां पर अब हम बात करते हैं, मैंने क्या बोला, ये wattmeter है, ये wattmeter है जिसमें कॉइल है, इस तरह से मैंने आपको नाम बता दिया। अब आपको एग्जामिनर ये पूछेगा कि बताओ यहाँ की जो प्रेशर कॉइल है वो हाईली रेजिस्टिव होती है या हाईली इंडक्टिव। जल्दी से बताओ wattmeter की जो प्रेशर कॉइल है उसको आप कैसा बनाना चाहोगे, हाईली इंडक्टिव बनाना चाहोगे या हाईली रेजिस्टिव। तो ध्यान रखना आंसर क्या होगा, प्रेशर कॉइल जो है वो क्या होती है, हाईली रेजिस्टिव होती है। अगर आप देखोगे नॉर्मली तो यहाँ पर आर एस की वैल्यू जब आप बुक में देखोगे तो टेन के नॉर्मली लिखा हुआ रहता है ना, तो यहां पर मैं क्या बोल सकता हूं, ये जो है वो हाईली रेजिस्टिव होनी चाहिए। तो अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होगा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या लिखना है यहाँ पर, pressure coil of wattmeter, pressure coil of wattmeter should be highly resistive, wattmeter should be highly resistive, should be highly resistive, should be highly resistive. तो यहां पर क्या होगा, वो हाईली रेजिस्टिव होगी। नेक्स्ट, इसके बाद में इसके बाद में अगर हम अगले पॉइंट पर बात करें जो एग्जामिनर हमें पूछ सकता है, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का यहाँ पर जो फॉर्मूला होता है wattmeter में वो होता है V I cos phi divide by R S into D M by D theta. ये हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला होगा, जो हमारे पास में क्या रहेगा, T D is equal to, इसको we I cos phi आपको सभी को पता होगा, average value of active power का फॉर्मूला होता है, divide by R S into D M by D theta हमारे पास में रहेगा। तो जल्दी से बताओ wattmeter क्या मेजर करता है, आपको एग्जामिनर पूछ लेगा wattmeter क्या मेजर करता है, एक्टिव पावर, रिएक्टिव पावर या अपरेंट पावर, क्या आंसर होगा? हाँ, एनर्जी मीटर के अंदर प्रेशर कॉइल हाईली इंडक्टिव होती है, डेफिनेटली सही है। गिरीश, हो सकता है कि आपने जो क्वेश्चन देखा होगा जहां पर हाईली इंडक्टिव उन्होंने दिया होगा वो क्वेश्चन है उसमें एनर्जी मीटर पूछा होगा। एनर्जी मीटर में हाईली इंडक्टिव होती है, wattmeter में हाईली रेजिस्टिव होती है ना। आपको एग्जाम में जो पूछे बस मैं बता रहा हूं वो आंसर लगा देना, सही होगा। एनर्जी मीटर में हाईली इंडक्टिव होगी, wattmeter में हाईली रेजिस्टिव हमारे पास में रहेगी। तो ध्यान रखना wattmeter क्या मेजर करता है, तो देखो wattmeter जो है वो क्या मेजर करता है, तो उसके नाम से ही पता लग रहा है क्या मेजर करेगा। देखो वॉट और मीटर को अलग अलग कर लो, तो वॉट किसकी यूनिट होती है, ये यूनिट होती है हमारे पास में एक्टिव पावर की। अरे यूनिट किसकी होती है, एक्टिव पावर की। तो यानी कि wattmeter क्या मेजर करता है, ध्यान रखना wattmeter मेजर करता है एक्टिव पावर को मेजर करने वाले मीटर को ही हम बोलते हैं wattmeter. तो wattmeter हमेशा एक्टिव पावर मेजर करता है, और एक्टिव पावर की भी कौन सी value, average value of active power. क्या मेजर करेगा, average value of active power जो है वो मेजर करेगा। तो यहां पर लिख देना wattmeter, यहां पर लिख देना it always measure, it always measure average value of active power, average value of active power. तो ध्यान रखना ये एक्टिव पावर की जो है एवरेज वैल्यू मेजर करेगा wattmeter, कभी भी रिएक्टिव पावर या कुछ भी दूसरी चीज मेजर नहीं करेगा। जैसे मान लो आपको एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछ लें कि ये मान लो हमारे पास में एक इंडक्टर है और यहाँ पर ये wattmeter लगा हुआ है, बस आपको यहाँ पर करंट पावर, यहाँ वोल्टेज दे देगा दो सौ, यहाँ करंट आपको दे देगा, पूछेगा बताओ इसकी रीडिंग कितनी होगी, wattmeter की रीडिंग जल्दी से बताओ क्या आंसर लगाओगे, wattmeter की रीडिंग कितनी होगी अगर आपसे पूछ ले तो क्या आंसर लगाओगे।
हाँ, न्यूमेटिक डैम्पिंग भी बोलते हैं। अच्छा, क्रिकेट मैच चल रहा है बेटा, मैच से क्या मतलब रहा, जिंदगी का मैच यहाँ चल रहा है, आप उस क्रिकेट मैच पर फोकस कर रहे हो जिसका खत्म होने के बाद में आपको फाइनली ये फील होता है कि यार दो घंटे मैंने वेस्ट कर दिए, इससे अच्छा मैं लास्ट में जो पंद्रह मिनट में उसका हाईलाइट्स देख लेता तो अच्छा रहता। तो जो चीज़ हमें पता है कि ये हमारा टाइम वेस्ट करेगी तो उसमें हमें टाइम देने का कोई मतलब नहीं है ना। अभी जो टाइम है वो इस पढ़ाई को आप टाइम दो, ठीक है, यहीं से आपको बेनिफिट मिलेगा। चलिए, तो यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं कि ये हमारे पास में अगर ऐसा क्वेश्चन दिया जाए तो आंसर क्या होगा, जीरो, है ना। आंसर क्या आएगा हमारे पास में, जीरो, एकदम सही आंसर है जीरो। रीडिंग मतलब हमारे पास में कितनी आएगी, जीरो आएगी, क्योंकि wattmeter जो है इंडक्टर, यहाँ इंडक्टर लगाया है, इंडक्टर कभी भी ध्यान रखना एक्टिव पावर एब्जॉर्ब नहीं करता है। इंडक्टर के पास में एक्टिव पावर कितना होगा, जीरो होगा, तो wattmeter आपकी रीडिंग हमेशा क्या दे देगा, जीरो दे देगा, बस और कुछ नहीं करना है ना। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें, आपको एग्जामिनर इस तरह का क्वेश्चन भी पूछेगा, आपसे बोल दिया जाएगा कि यहां पर मान लो ये एक इंपेडेंस जेड वन है, ये एक इंपेडेंस जेड टू है, और यहां पर यहां पर आपसे बोल देगा कि ये करंट कॉइल है, ये करंट कॉइल है, और यहां से बोला जाएगा ये प्रेशर कॉइल है, ये प्रेशर कॉइल है। आपसे बोलेगा बताओ ये जो wattmeter है वो किसका पावर मेजर करेगा, power across Z one, option A होगा power across Z one, option B होगा power across Z two, option C होगा power across Z one and Z two, option D होगा नन ऑफ this. क्या आंसर लगाओगे? यहां पर आपसे बोलेगा ये जो wattmeter है बताओ कहां का पावर मेजर करेगा, जेड वन का पावर मेजर करेगा, जेड टू का पावर मेजर करेगा, या दोनों के अक्रॉस पावर मेजर करेगा। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा power across Z one and Z two. यहां ध्यान रखना इसका आंसर जो होगा, यहां पर wattmeter की जो रीडिंग होगी Z one and Z two का पावर आपके पास में से दोनों ही मेजर करेगा। ये जो रीडिंग होगी Z one and Z two दोनों का पावर मेजर करेगा। लेकिन मान लो अगर आपसे यही क्वेश्चन कुछ इस तरह का पूछ लिया जाए, यहां पर आपसे बोल देगा, यहां पर आपसे बोल देगा इस तरह का डायग्राम बना देगा एग्जामिनर, और ये पूछेगा कि बताओ ये जो wattmeter है, अब बताओ ये wattmeter किसका पावर मेजर करेगा। यहां पर जो wattmeter की रीडिंग होगी ये आपको जेड वन दे देगा और ये जेड टू दे देगा। अब जल्दी से बताओ पावर अक्रॉस क्या मेजर करेगा, Z one, power across Z two या power across Z one and Z two. क्या आंसर आएगा, power across Z one, Z two या Z one and Z two. तो कुछ का आंसर जेड वन ओनली आ रहा है, कुछ का आंसर जेड टू ओनली आ रहा है, यानी कि यहां पर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चल रहा है। बेटा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नहीं होना चाहिए, श्योर होना चाहिए हंड्रेड परसेंट कि यार यही सही है। चलो जल्दी से बताओ कौन हंड्रेड परसेंट सही बोल रहा है, कौन सा वाला आंसर हंड्रेड परसेंट सही है। अब सभी बोलोगे सर मैंने जेड वन बोला है तो मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट सही होगा।
देखो अब अगर इस तरह का क्वेश्चन कभी भी पूछा जाए तो आपको मैं तरीका बता देता हूं। क्वेश्चन करने का तरीका ये कि प्रेशर कॉइल का कनेक्शन जिसके अक्रॉस होगा पावर वहां का मेजर किया जाएगा, है ना। आपको जस्ट क्या करना है, आपको प्रेशर कॉइल के कनेक्शन देखने हैं ना। प्रेशर कॉइल के कनेक्शन जो है वो आप देखिए, प्रेशर कॉइल का कनेक्शन जहां पर होगा पावर वहीं का मेजर किया जाएगा। प्रेशर कॉइल कहां पर कनेक्टेड है बताओ, प्रेशर कॉइल कहां पर कनेक्टेड है, एक टर्मिनल यहां है, देखो ये प्रेशर कॉइल है ना, ये प्रेशर कॉइल है, इसके कनेक्शन आपको देखने हैं। इसका एक टर्मिनल यहां जा रहा है, दूसरा वाला टर्मिनल देखो यहां पर आ रहा है, तो यानी कि प्रेशर कॉइल देखो इन दोनों के अक्रॉस है, किसके अक्रॉस है, जेड टू के अक्रॉस है। प्रेशर कॉइल जिसके अक्रॉस होगी पावर वहीं का मेजर किया जाएगा। तो इसका मतलब है आंसर आएगा जेड टू। आंसर क्या आएगा, जेड टू। तो जिसने आंसर जेड टू दिया है वो करेक्ट आंसर है। मैंने क्या बोला, प्रेशर कॉइल का कनेक्शन देखना है। देखो यहां पर देखो आप प्रेशर कॉइल का कनेक्शन, प्रेशर कॉइल का जो कनेक्शन है वो जेड वन और जेड टू दोनों के अक्रॉस है। अगर मान लो ऑप्शन में यहां पर आप मुझे बताओ, अगर मान लो ऑप्शन में ऐसा भी हो, अगर ऑप्शन में ऐसा हो, ध्यान रखना ऑप्शन चेंज कर सकता है एग्जामिनर, है ना, उसके मूड पर डिपेंड करता है। एग्जामिनर आपको बोल देगा कि बताओ इस wattmeter की रीडिंग क्या होगी। ऑप्शन ए होगा power across Z one and Z two होगा। अगर ऑप्शन बी ऐसा हो कि power across Z one, Z two and current coil, तो बताओ क्या आंसर लगाओगे। अगर इसी क्वेश्चन में ऑप्शन में अगर करंट कॉइल को और एडिशन करके दे देता है तो फिर क्या आंसर लगाओगे। तो ध्यान रखना मैंने क्या बोला कि प्रेशर कॉइल जहां पर कनेक्ट होगी पावर वहीं का मेजर किया जाएगा। तो अब आप इसमें देखोगे प्रेशर कॉइल कहां पर है, जेड वन, जेड टू और करंट कॉइल के अक्रॉस से देखो करंट कॉइल है तो करंट कॉइल का पावर भी फिर मेजर किया जाएगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका आंसर है वो चेंज हो जाएगा पूरा। तो एग्जाम में ध्यान रखना कि एग्जामिनर कैसा ऑप्शन आपको दे रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर लगाना पड़ेगा। क्लियर है? तो आंसर आएगा power across Z one, Z two and current coil. तो ऑप्शन के ऊपर आप देख लेना, वहां पर ऐसा नहीं कि आप ऑप्शन पूरे ही ना पढ़ो, ऑप्शन को पूरा पढ़ना है, जैसा ऑप्शन दिया गया होगा उसका आंसर लगाना है। तो इसका आंसर क्या होगा, ध्यान रखना, इसका आंसर होगा power across Z one, power across sorry Z two है ना, पावर क्या होगा अक्रॉस जेड टू। तो जेड टू हमारे पास में क्या है, इसका आंसर रहेगा। मान लो अगर यही डायग्राम ऐसा दे दिया जाए, अगर एग्जामिनर मान लो यही डायग्राम अगर ऐसा देगा, यहां दे देगा जेड वन, यहां पर दे देगा जेड टू, और यहां पर हमारा जो डायग्राम है वो हमें इस तरीके से कनेक्ट कर देगा। ये डायग्राम कुछ इस तरीके से कनेक्शन कर देगा। अब बताओ आंसर क्या होगा। अब अगर इसमें बोल दिया जाए कि हमारे पास में पावर किसका मेजर करेगा तो क्या आंसर आएगा। इसमें wattmeter की रीडिंग जो होगी वो क्या होगी, इसमें आंसर क्या आएगा, हाँ शिव मिश्रा बताएंगे बेटा, low power factor, high power factor, wattmeter सब बताएंगे, वहां तक पहुंचेंगे। लेकिन एक बार पहले बेसिक कॉन्सेप्ट तो देखें क्वेश्चन के, कि बेसिक कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछेगा तो हम कैसे करेंगे। अब देखो प्रेशर कॉइल कहां पर है, तो ये प्रेशर कॉइल देखो यहां पर है, कहां पर है, जेड वन के अक्रॉस से। आंसर क्या होगा, पावर अक्रॉस जेड वन। तो यहां पर इसका जो रीडिंग होगा इसका आंसर आएगा power across Z one, power across Z one. तो जेड वन के अक्रॉस जो है पावर है वो आपका wattmeter मेजर करेगा। तो ऐसे थ्योरेटिकली क्वेश्चन आपको पूछेगा, न्यूमेरिकल पर नहीं जाएगा, न्यूमेरिकल पर नहीं जाएगा। जैसे मान लो आपको एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछ ले, आपसे बोल दिया जाएगा प्रेशर कॉइल का वोल्टेज इतना है, प्रेशर कॉइल वोल्टेज जो है आपको एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछ लेगा, प्रेशर कॉइल वोल्टेज है वो टेन या hundred at an angle thirty degree है, हंड्रेड एंगल थर्टी डिग्री है। करंट कॉइल करंट जो है, करंट कॉइल करंट है वो हमारे पास में है eight at an angle minus fifteen degree है, माइनस फिफ्टीन डिग्री है। बताओ wattmeter की रीडिंग कितनी होगी, जल्दी से बताओ wattmeter रीडिंग क्या होगी, wattmeter रीडिंग जो है वो क्या आंसर रहेगा, क्या आंसर आएगा, जल्दी से रिप्लाई करेंगे। चलिए समझना क्या आंसर आ रहा है। तो देखो अगर ऐसा क्वेश्चन कभी भी आपसे पूछ लिया जाए ना, अगर ऐसा क्वेश्चन अगर आपसे पूछ लिया जाए, वीडियो नहीं अटका है ना, समझना, अगर ऐसा क्वेश्चन कभी पूछा जाए तो देखो यहां पर आप करने का तरीका क्या है क्वेश्चन को, S is equal to आपको पता है P plus J Q होता है ना, और इसी को आप लिख सकते हो we I conjugate. क्या बोला मैंने, S is equal to P plus J Q होता है, वो होगा we I conjugate होगा। तो we I conjugate में आप क्या करोगे, वोल्टेज यहां पर दिया हुआ है हंड्रेड एंगल थर्टी डिग्री है, और करंट I कितना है, एट एंगल कितना है, माइनस फिफ्टीन डिग्री है। बट इसका कॉन्जुगेट अगर आप करोगे तो जब कॉन्जुगेट करते हैं तो माइनस वाला एंगल प्लस में चला जाता है। तो यहाँ पर क्या आएगा, हंड्रेड इंटू एट कितना हो जाएगा, एट हंड्रेड, एट हंड्रेड और ये एंगल थर्टी और ये प्लस फिफ्टीन हो जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री आ जाएगा। तो इसी को आप eight hundred into cos forty five degree plus j eight hundred into sine forty five degree आप लिख सकते हो। तो यहां से आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास में एट हंड्रेड। आंसर हमें एक्टिव पावर चाहिए ना, क्योंकि wattmeter हमेशा एक्टिव पावर ही मेजर करता है। तो eight hundred into cos forty five one by root two होता है, तो आंसर आएगा eight hundred into point seven zero seven हमारा आंसर होगा। ये हमारा आंसर रहेगा ना। आंसर क्या आएगा, eight hundred into point seven zero seven. समझ में आ गया? अरे जल्दी से बताओ, ये क्लियर है सभी को? क्लियर? तो आंसर हमारे पास में क्या आएगा, आंसर आएगा eight hundred into point seven zero seven जो है वो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। लेकिन ध्यान रखना, अगर इसी क्वेश्चन को वो मॉडिफाई अगर ऐसा कर देता है, इसी क्वेश्चन को अगर वो चेंज करके अगर ऐसा लिख दें कि प्रेशर कॉइल का जो वोल्टेज है, प्रेशर कॉइल वोल्टेज है वो हमारे पास में hundred into sine omega t plus thirty degree है, और यहाँ पर करंट कॉइल करंट जो है वो ध्यान रखना वो क्या है, eight into sine omega t minus fifteen degree है। अगर मुझे ये पूछ ले कि बताओ यहाँ पर जो है wattmeter की रीडिंग कितनी होगी, अगर यही क्वेश्चन को मॉडिफाई करके अगर आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो क्या आंसर होगा? हाँ वहीं पर जा रहा हूं उमेश, मुझे पता है कि जो आप लोग मिस्टेक करते हो मैं उसी पर जा रहा हूं कि आप लोग जनरली ये मिस्टेक ना करो, है ना, जनरली इस तरह की मिस्टेक आप ना करो। तो वो क्वेश्चन और ये क्वेश्चन है ना, ध्यान रखना दोनों ही अलग अलग हैं, दोनों ही अलग अलग हैं। आप ऐसा मत सोच लेना <coughs> कि सर हम नेटवर्क में हम यही करते हैं कि हम हंड्रेड और ये थर्टी होता है तो उसको हंड्रेड एंगल थर्टी हम ऐसा लिख देते हैं, और यहाँ एट और यहाँ माइनस फिफ्टीन होता है सर हम इसको नेटवर्क में ऐसा लिख देते हैं और हम इसको ऐसे सॉल्व कर लेते हैं बेसिक इलेक्ट्रिकल में, बट ऐसा नहीं करना है, दोनों डिफरेंट डिफरेंट है। यहां पर ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन इस फॉर्मेट में दिया गया हो, अगर ये क्वेश्चन इस फॉर्मेट में दिया गया हो तो ये हमेशा आर एम एस वैल्यू होती है। अगर क्वेश्चन आपको कभी भी इस फॉर्मेट में दिया गया हो तो ये हमेशा आर एम एस वैल्यू होती है, लेकिन अगर क्वेश्चन इस फॉर्मेट में दिया गया हो तो ये हमेशा पीक वैल्यू होती है। तो बस ये मिस्टेक मत करना जो जनरली स्टूडेंट इस टाइप के क्वेश्चन में मिस्टेक करते हैं। समझ में आ गया? समझ में आ गया? तो यहां पर ध्यान रखना, ये फॉर्मेट आप नेटवर्क में इंटरचेंज करते हो उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, बट क्वेश्चन में कैसा पूछा गया है, अगर डायरेक्टली ऐसा पूछेगा तो ये आर एम एस में लेना है और ऐसा पूछेगा तो इसको पीक में लेना है।
और फिर उसके अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो बस ये मिस्टेक मत करना, एग्जाम में जिस फॉर्मेट में क्वेश्चन दिया गया हो उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर निकालना है। अगर इसकी मैं बात करूं तो यहां पर पावर का फॉर्मूला मुझे सभी को पता है कि यहां पर क्या होता है, हाफ यहां का मैक्सिमम और यहां का मैक्सिमम करना पड़ेगा, क्योंकि R M S V M by root two होता है। तो यहां का मैक्सिमम कितना है, हंड्रेड है, यहां का मैक्सिमम एट है और मैंने हाफ कर दिया, root two root two two हो जाएगा। और यहां पर कोस एंगल डिफरेंस ले लो आप फोर्टी फाइव डिग्री, तो यहां से आपका आंसर निकाल लो। अब आपका आंसर आ जाएगा फोर हंड्रेड रूट टू। क्या आंसर आएगा, four hundred into one by root two है ना, four hundred by root two, four hundred divide by root two आपका आंसर होगा। तो ये आंसर जो है इस क्वेश्चन का है, इसका आंसर जो है वो आएगा four hundred divide by root two, तो four hundred into point seven zero seven करना पड़ेगा। चलो जल्दी से बताओ, अब आगे से फ्यूचर में अगर ऐसा क्वेश्चन आपको मिलेगा गलती तो नहीं करोगे? अगर फ्यूचर में अगर कभी ऐसा न्यूमेरिकल अगर आपको मिलेगा तो मिस्टेक तो नहीं करोगे ना, क्योंकि एक एक नंबर जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और बहुत बड़ा मैटर जो है वो रोल प्ले करेगा यहाँ पर आपके सिलेक्शन के अंदर। तो इस तरह से मिस्टेक नहीं करनी है आपको, ये याद रखना है। इस तरह से क्वेश्चन आपको सॉल्व करना पड़ेगा। नेक्स्ट इसके बाद में अगर हम बात करें तो देखो यहां पर आपको एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछे पूछता है कि minimum number of wattmeter के बारे में आपसे पूछेगा, minimum number of wattmeter, minimum number of wattmeter, minimum number of wattmeter के बारे में अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि how many minimum number of wattmeter are required, और आपसे बोल देगा, पहला क्वेश्चन आपसे पूछेगा three phase four wire, three phase four wire balance system है, three phase four wire balanced system है, और आपसे पूछेगा बताओ कितने minimum number of wattmeter required होंगे। क्या आंसर आएगा बताओ? Three phase four wire balance system है। दूसरा हमारे पास में आएगा three phase four wire unbalance system होगा, अनबैलेंस सिस्टम होगा, अनबैलेंस सिस्टम होगा। और नेक्स्ट हमारे पास में क्या आएगा, सी जो है वो रहेगा three phase three wire, three wire balanced, balanced और अनबैलेंस सिस्टम, बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड सिस्टम है, तो कितने wattmeter हमें रिक्वायर्ड होंगे। तो देखो अगर ऐसा क्वेश्चन कभी भी पूछता है तो पहला, दूसरा और तीसरे का आंसर क्या होंगे, जल्दी से टाइप करेंगे वन थ्री टू। चलिए वन पहले वाले में बैलेंस सिस्टम में करेक्ट आंसर है, वन आंसर होगा, वन wattmeter रिक्वायर्ड होगा बैलेंस सिस्टम में। अनबैलेंस सिस्टम में लेकिन फोर वायर है तो तीन wattmeter रिक्वायर्ड होंगे, ये भी करेक्ट है। यहां पर क्या होगा, यहां पर टू wattmeter रिक्वायर्ड होंगे। अभी शायद एन एच पी सी जे ई में ऐसा क्वेश्चन आया था और एन एच पी सी जे ई में शायद ये वाला क्वेश्चन आया था, है ना, ये वाला क्वेश्चन आया था। तो थ्री फेज फोर वायर अगर आपके पास में बैलेंस सिस्टम है तो आपके पास में वन wattmeter रिक्वायर्ड होगा। तो आपको एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, है ना, ध्यान रखना, ऐसा एग्जाम्पल बना देगा। वैसे बनाना चाहे तो एग्जामिनर कैसे बहुत तरीके के एग्जाम्पल बना सकता है। वो आपसे बोलेगा in a in a Three phase three phase four wire four wire balance system, four wire balance system, the reading of one wattmeter is, reading of one wattmeter is, one wattmeter is hundred watt. और three phase four wire balanced ध्यान रखना, और स्टार कनेक्टेड सिस्टम की मैं बात कर लेता हूं। तो यहां पर रीडिंग ऑफ wattmeter जो है वो हंड्रेड वोट है। तो बताओ टोटल थ्री फेज पावर कितना होगा, पी ऑफ थ्री फेज कितना होगा? आपको एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, क्या आंसर आएगा बताओ। Three phase four wire system में, बैलेंस सिस्टम में एक wattmeter हंड्रेड रीड कर रहा है, बताओ टोटल थ्री फेज पावर कितना होगा। चलिए प्रीवियस में न्यूमेरिकल में फेज रिपीट कर दीजिए। चलिए मैं रिपीट करता हूं, आकाश दो मिनट वेट करो। अगर कभी ऐसा क्वेश्चन पूछ लेना कि wattmeter की रीडिंग कितनी होगी, तो wattmeter की रीडिंग जो है वो हमारे पास में आ जाएगा बस टोटल थ्री फेज पावर जो होगा वन wattmeter मेथड में ध्यान रखना थ्री टाइम्स ऑफ wattmeter की रीडिंग हो जाएगी। Three times of wattmeter reading करना है, wattmeter रीडिंग करना है ध्यान रखना, तो तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो थ्री इंटू wattmeter की रीडिंग हंड्रेड है तो थ्री हंड्रेड हमारे पास में आंसर हो जाएगा, थ्री हंड्रेड जो है वो आंसर होगा। तो ऐसा भी क्वेश्चन बना सकता है वो, नहीं तो आपसे बोलेगा कि three phase four wire unbalance system में एक wattmeter इतना रीड कर रहा है, दूसरा इतना रीड कर रहा है, तीसरा इतना रीड कर रहा है, बताओ टोटल थ्री फेज पावर के, फिर तीनों का आप समेशन कर देना। लेकिन एग्जामिनर जो क्वेश्चन आपसे पूछता है, एग्जामिनर जो क्वेश्चन आपको पूछता है वो क्वेश्चन आपको ज्यादातर जो पूछे जाते हैं वो टू wattmeter मेथड से पूछे जाते हैं। Two wattmeter method, two wattmeter method, two wattmeter method. अगर हम टू wattmeter मेथड की बात करें तो टू wattmeter मेथड में क्या होगा, जैसे मान लो जैसे मान लो अगर हमारे पास में ये स्टार कनेक्टेड लोड है, ये स्टार कनेक्टेड लोड है, ये स्टार कनेक्टेड लोड है, तो यहां पर क्या होगा, ये स्टार कनेक्टेड लोड होगा और मैं यहां पर मान के चल रहा हूं स्टार कनेक्टेड बैलेंस लोड है, स्टार कनेक्टेड बैलेंस लोड है, और यहां पर मुझे क्या करना है, टू wattmeter मेथड जो है वो यूज करना है। अब देखो टू wattmeter मेथड में अगर बैलेंस लोड है तो इसका एंगल फाई है, ये भी जेड एंगल फाई है और ये भी जेड एंगल फाई है। अब मेरे पास में दो wattmeter है, अगर दो wattmeter है तो दो wattmeter में दो करंट कोइल होगी। जल्दी से बताओ यहां पर टू wattmeter मेथड में दो wattmeter है, दो करंट कोइल है और तीन फेज है, एक फेज are phase है, दूसरा वाई है और तीसरा बी फेज है। जल्दी से बताओ इन तीनों में से कौन से दो फेज में करंट कोइल कनेक्ट करोगे, कौन से दो फेज में करंट कोइल जो है वो कनेक्ट होगी, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा, कौन से दो फेज में करंट कोइल जो है वो कनेक्ट करेंगे।
रवि बोल रहे हैं पीजीसीआईएल का क्लास कब आएगा? बेटा देखो पीजीसीआईएल में मैं आपको बता देता हूँ, पीजीसीआईएल के अंदर ऐसा नहीं होगा कि पीजीसीआईएल के लिए मेजरमेंट मैं अलग से नहीं बना के लाऊंगा कि बेटा टू wattmeter मेथड में SSc je में तो करंट कोयल कहां पर कनेक्ट होती है, देखो आर फेज और वाई फेज में होती है, आर फेज और वाई फेज में होती है, और जो आपके पास में पीजीसीआईएल में वो आर और बी फेज में होती है। ऐसा मैं नहीं लेके आऊंगा, मैं मेजरमेंट जो है वैसा ही बोलूंगा ना कि SSc je में जहां पर प्रेशर कोयल जिसमें कनेक्ट होगी पीजीसीआईएल में भी वहीं पर कनेक्ट होगी। मतलब या टेक्निक, अगर मान लो टेक्निकल सिलेबस की अगर हम बात करें तो टेक्निकल सिलेबस थोड़ी ना चेंज होगा। हाँ ये जरूर ऐसा हो सकता है कि सर SSc je में कम सब्जेक्ट है, पीजीसीआईएल में थोड़े से एक्स्ट्रा सब्जेक्ट और हैं, तो थोड़ा सा आप उनको भी करवा दीजिए ताकि हमारी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। तो ये थोड़ा सा अच्छा सही लगता है कि यार चलो आप थोड़ा सा डेडिकेटेड हो, पीजीसीआईएल के लिए ये सब्जेक्ट यही रहेंगे ना। हाँ आपके पास में जो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है उसके लिए हम पूरी कोशिश करेंगे कि उन एक्स्ट्रा सब्जेक्ट का भी रिवीजन आपको करवा दें, लेकिन पहले एक बार SSc je को कंप्लीट करवाते हैं ना। चलो तो यहाँ पर आ जाते हैं। देखो बहुत सारों को मतलब बस टाइम मिलना चाहिए, मतलब एंटरटेनमेंट का है ना, बस उसके बाद में तो फिर हम रुकेंगे ही नहीं। चलिए तो देखो यहाँ पर ध्यान रखना, दो आपके पास में करंट कोयल है और दो करंट कोयल है तो क्या होगा हमारे पास में दो करंट कोयल कहीं पर भी लगा दो, किसी भी दो फेज में लगा दो, आप यहां पर लगा रहे हो और आप यहां पर लगा रहे हो, बट तीसरा हमारे पास में क्या रहेगा, बस यहाँ की जो प्रेशर कोयल होगी ना, ये पहला wattmeter है उसकी जो प्रेशर कोयल होगी वो तीसरा फेज जो भी है ना, थर्ड फेज जिस पर हमने कोई कनेक्शन नहीं किया है, बस प्रेशर कोयल वहां जानी चाहिए। ये हमारा रूल होगा। क्या बोला मैंने, अगर हमारे पास में जो करंट कोयल है, अगर एक wattmeter अगर उसकी करंट कोयल आर फेज में है और दूसरे की जो हमारे पास में करंट कोयल वाई फेज में है, और अगर मान लो हमारे पास में हमें बोलना है कि प्रेशर कोयल कनेक्ट करनी है तो वो थर्ड फेज पर जाएगी। क्लियर। तो ये मैंने क्या किया है, ये टू wattmeter मेथड का डायग्राम मैंने बनाया है जिसमें करंट कोयल दो फेज में होगी और प्रेशर कोयल तीसरे फेज पर जाएगी। अब यहां पर जो wattmeter डब्ल्यू वन होगा ना, डब्ल्यू वन होगा वो क्या होगा समझना, डब्ल्यू वन की रीडिंग, यहां का लाइन वोल्टेज कितना है मान लो वी एल है, और यहां से लाइन करंट अगर I L आ रहा है तो डब्ल्यू वन wattmeter की जो रीडिंग होगी वो होगी V L into I L into cos of thirty plus phi. और दूसरा हमारे पास में क्या होगा, V L into I L into cos of, चलो पहले लिख दो आप थर्टी माइनस फाइव, और डब्ल्यू टू हमारे पास में क्या होगा, V L into I L into cos of thirty plus phi, ये हमारे पास में रहेगा। लेकिन अगर मान लो एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछ ले, समझना, अगर मान लो एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछ लेगा, क्वेश्चन की लैंग्वेज अच्छे से सुनना क्योंकि अच्छा एग्जाम्पल है, एग्जाम में पूछा जाता है।
अजीत बोल रहे हैं कि सर पीजीसीएल में बीटेक वालों को क्यों एलिजिबल नहीं, एप्लीकेबल नहीं है। बेटा एक काम करो, इस बार मैं सोच रहा हूँ कि मैं इलेक्शन में है ना पार्टिसिपेट कर ही लेता हूँ, बस जितवाने की गारंटी बस आप ले लो, तो उसके बाद में मैं अलाउ भी करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि थोड़ा सा आपको पता है ना कि सपोर्ट चाहिएगा ना, बिना सपोर्ट तो अपन कुछ चेंज करवा नहीं सकते। तो उसके लिए मेन चीज़ ये है कि हम पहले ऊपर तक जाएंगे, ऊपर तक जाने के बाद में फिर सिस्टम को चेंज करेंगे तो पॉसिबल है ना, वो हम कर सकते हैं ना। जीत पक्की है, पक्का जितवा दोगे, बस ये काम कर सकते हैं ना। अब देखो यार कौन सी कंपनी एलिजिबल नहीं कर रही है, क्या कर रही है, वो हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं ना। बीटेक वाले सोच रहे होंगे एलिजिबल नहीं है, जब बीटेक की वैकेंसी आती है तब डिप्लोमा वाले बोलते हैं कि सर हम बीटेक करके क्या करें, पहाड़ों पे चले जाएं क्या, मतलब ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं स्टूडेंट के कि सर हम क्या करें, बीटेक वाले पहाड़ों पे चले जाए। बेटा बीटेक की जब वैकेंसी आती है तब डिप्लोमा वाले भी यही बोलते हैं कि पहाड़ों पे चले जाए, लेकिन पहाड़ से जाने से काम थोड़ी ना चलेगा, जिंदगी जो है वो यहीं पर निकालनी है, यहीं पर है ना। तो उसके लिए पहाड़ पे भी चले गए तो भी पैसा चाहिएगा, उसके लिए भी जिंदगी निकालनी पड़ेगी, है ना। तो नौकरी जरूरी है, कहीं नहीं जाना है, पहाड़ों पर पढ़ाई करनी है। जब अपॉर्चुनिटी मिले ना तब आपको क्या करना है, बस उसको ग्रैब करना है और सिलेक्शन लेकर आराम से बीच वाली जो जिंदगी है वो काटनी है ना। चलो तो यहाँ पर आ जाओ फिर से ना। तो देखो यहाँ पर मैंने क्या बोला, ये डब्ल्यू वन है और ये डब्ल्यू टू हमारे पास में है। तो देखो ये डब्ल्यू वन है, ये डब्ल्यू टू है और ये रीडिंग मैंने आपको बताई। तो एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा कि डब्ल्यू वन की जो रीडिंग है वो टेन टेन what है मान लो, और डब्ल्यू टू जो है वो ट्वेंटी what है। ऐसा एग्जामिनर आपको क्वेश्चन पूछ लेगा, डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू टेन और ट्वेंटी what है, और आपसे बोलेगा कि मैंने करंट कोइल पहले आर और वाई फेज में लगाई थी। अब वो बोलेगा कि अगर मान लो हम क्या करें, ये जो wattmeter जो वाई फेज में था उसको हम बी फेज में लगा दें, और फिर पूछेगा बताओ अब डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू की रीडिंग क्या होगी। क्वेश्चन समझ में आया मैंने क्या बोला? क्वेश्चन ये है कि पहला wattmeter, पहले जो कनेक्शन है डब्ल्यू वन जो है pressure coil sorry current coil R phase और वाई फेज में है, तब डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू की रीडिंग उतनी है। आपसे बोलेगा अगर मैं करंट कोइल को आर और बी में कर दूं तो बताओ डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू की रीडिंग कितनी होगी। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ ले तो क्या आंसर होगा बताओ, चलिए जल्दी से बताओ। वन पॉइंट फाइव साल से, अच्छा मतलब डेढ़ साल से प्रिपरेशन कर रहे हो ना, तो भी कॉन्फिडेंस नहीं है बेटा। बहुत सारे लोग जो है ना वो दस दस साल भी कर लेते हैं ना, फिर भी उनको कॉन्फिडेंस नहीं आता है। तो आप तो डेढ़ साल हुए हो तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन मत लो। बस डेढ़ साल में बस आप ये देख लो कि अपने आप से पूछो कि आपने कितने दिन सीरियस होकर पढ़ाई की, उस डेढ़ साल में से आपने कितने महीने सीरियस होकर पढ़ाई की, बस वो आप अपने आप से पूछ लो, उसके अकॉर्डिंग आपके अंदर से जवाब आ जाएगा कि हाँ आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ या कॉन्फिडेंस क्यों नहीं आ रहा है।
चलो तो आंसर क्या आएगा ध्यान रखना, आंसर हो जाएगा हमारे पास में ट्वेंटी एंड टेन। क्या आंसर आएगा? Twenty and ten. क्या बोला मैंने यहाँ पर? आंसर होगा ट्वेंटी एंड टेन जो है वो हमारे पास में आंसर रहेगा। अनुराग बोल रहे सर एप्लीकेशन पर पी डी एफ नहीं मिल रहा है। बेटा कोई भी आप सेंड कर देना है ना, आफ्टर क्लास जो है आप ग्रुप में सेंड कर देना, कोई दिक्कत नहीं, तो उससे आप कलेक्ट कर लेना। आंसर आएगा ट्वेंटी एंड टेन। यानी क्या समझ में आया कि अगर आप क्या करते हो, समझ लेना क्वेश्चन जो है, मैंने यहां पर क्या बोला, अगर आप यहां पर जो प्रेशर कोइल, जो करंट कोइल आर फेज और वाई फेज में थी, अगर आप किसी भी एक करंट कोइल की लोकेशन अगर आप चेंज कर देते हो तो आपके wattmeter की रीडिंग जो है वो अपोजिट हो जाती है। क्या बोला मैंने? wattmeter की जो रीडिंग है वो अपोजिट हो जाती है। अच्छा क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है बेटा किरण, यही फोकस करो है ना, आत्ममंथन नहीं करना है। मतलब बीच में क्लास चल रही है, पता नहीं वो होता है ना कि दो मिनट के लिए अपन पावर नैप लेने के लिए आत्ममंथन करने लग जाते हैं आंख बंद करके, वो काम नहीं करना है। जब मैं क्लास में पढ़ा रहा हूं तो पूरा फोकस यहीं पर करना है और सुनना है बात कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। मैं बोल रहा था कि अगर पहले जो wattmeter है वो यहाँ और यहाँ पर है, अगर मैं इसको हटाकर यहाँ ले आऊं तो बताओ wattmeter की रीडिंग में क्या चेंजेस आएगा, तो wattmeter अपनी रीडिंग इंटरचेंज कर देंगे। ठीक है, क्या बोला मैंने? इंटरचेंज कर देंगे। तो यहाँ पर टेन और ट्वेंटी था तो वो ट्वेंटी और टेन हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको आप अपनी लैंग्वेज में लिख देना कि अगर हम wattmeter की लोकेशन दूसरे चेंज करते हैं, wattmeter की लोकेशन ध्यान रखना, मैं प्रेशर कोइल के कनेक्शन की चेंज की बात नहीं कर रहा हूं, समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं? एक तो अलग क्वेश्चन होता है जो करंट कोइल या प्रेशर कोइल के कनेक्शन चेंज करें, वो बात अलग है। मैं यहां पर कनेक्शन चेंज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं कि wattmeter की लोकेशन ही चेंज कर दूं मैं तो क्या होगा। प्रेशर कोइल और अगर करंट, अगर मान लो मैं इससे क्वेश्चन पूछता कि ये मान लो एक wattmeter टेन रीड कर रहा है, एक ट्वेंटी रीड कर रहा है, मान लो अगर मैं यहाँ की जो प्रेशर कोइल है इसके कनेक्शन को चेंज कर दूं, बताओ wattmeter क्या रीड करेगा, जल्दी से बताओ। अगर मान लो ये कनेक्शन है और इसमें मैं क्या करूं, आर फेज की जो प्रेशर कोइल है उसको मैं चेंज कर देता हूं, तो आर फेज वाले wattmeter की प्रेशर कोइल का कनेक्शन चेंज कर दूं तो बताओ wattmeter कितना रीड करेगा। तो आंसर हमारे पास में आंसर रहेगा कि एक wattmeter नेगेटिव रीड करने लग जाएगा। तो मतलब जिस wattmeter की प्रेशर कोइल को आप चेंज करोगे वो wattmeter अपनी रीडिंग नेगेटिव दे देगा। समझ में आ रहा है क्वेश्चन है ना? क्वेश्चन की लैंग्वेज वहां पर अच्छे से समझना, एग्जामिनर कैसा क्वेश्चन पूछ रहा है उसके अकॉर्डिंग आंसर बताना है। यहां पर जो wattmeter है वो क्या करेगा, अगर आप कनेक्शन चेंज करते, प्रेशर कोइल के कनेक्शन रिवर्स करते हो, तो जिसके आप प्रेशर कोइल के कनेक्शन रिवर्स करोगी उसकी wattmeter की रीडिंग नेगेटिव हो जाएगी, बट दूसरे वाले की सेम रहेगी। ठीक है, अच्छा कोई बोल रहा है सर कैसे, या बस कैसे पे नहीं जा सकते, कैसे के लिए जो हमने आ, पढ़ लिया, कैसे के लिए अब डिटेल में पढ़ना पड़ता है, उतना टाइम नहीं है। बट मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, विश्वास है ना मेरे ऊपर, अगर भरोसा करते हो, अगर आपको मेरे ऊपर विश्वास है तो लगा देना, और नहीं विश्वास है कोई दिक्कत नहीं, जब आंसर किया है तब विश्वास कर लेना, बट आंसर तो वही रहेगा ना जो मैंने आपको बताया है, वो चेंज नहीं होगा। तो देखो यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं, अगर क्वेश्चन है उसकी लैंग्वेज में फिर से बोल देता हूं, अगर वो wattmeter जो है क्या करेगा, वो wattmeter की लोकेशन को ही चेंज करवाए क्वेश्चन में, तो आप क्या करना है, इंटरचेंज कर देना रीडिंग को। अगर वो प्रेशर कॉइल के कनेक्शन को चेंज करवाए तो एक रीडिंग को माइनस कर देना, ठीक है। तो आंसर हमारे पास में क्या आएगा, आंसर रहेगा एक बार इंटरचेंज होगा एक बार नेगेटिव जाएगा। तो मैंने बोल दिया कि इस कनेक्शन के अकॉर्डिंग, ध्यान रखना इस कनेक्शन के अकॉर्डिंग ये wattmeter की रीडिंग आती है डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू, जो आपको याद रखना पड़ेगा। V L I L cos of thirty minus phi और V L I L cos of thirty plus phi, ये रीडिंग आपको याद रखनी। इसके अलावा यहां पर जो है इनका अगर आपसे बोल दिया जाए टोटल थ्री फेज पावर कितना होगा, है ना, अगर आपको टू wattmeter मेथड में टोटल थ्री फेज पावर पूछ लिया जाए, टोटल थ्री फेज पावर, तो पी ऑफ थ्री फेज जो होगा वो क्या रहेगा हमारे पास में W one and W two दोनों की रीडिंग का समेशन हो जाएगा। क्या बोला मैंने, W one और W to की रीडिंग का जो समेशन है वो आ जाएगा टोटल थ्री फेज पावर में। आप दोनों का सम कर दो तो देखो W one मैंने आपको लिखाया था V L into I L into cos of thirty, V L I L into cos of thirty minus phi होगा, और एक हमारे पास में क्या आएगा V L into I L into cos of thirty plus phi हमारे पास में रहेगा। यहां से वी एल I L आप कॉमन ले लो, तो वी एल I L अगर आप कॉमन लोगे तो यहां से कोस थर्टी माइनस फाइव हमारे पास में रहेगा, और यहां से cos of thirty plus phi हमारे पास में रहेगा, और यहां पर cos C plus cos D का फॉर्मूला आप अप्लाई करके सॉल्व करना, फाइनल सॉल्यूशन ये आएगा root three V L into I L into cos phi. अब बीच वाला सॉल्यूशन आप करना, जल्दी से बताओ ये किसका फॉर्मूला होता है, root three V I cos phi किसका फॉर्मूला होता है। अरे मशीन पावर सिस्टम में हमने बहुत बार ये फॉर्मूला यूज किया होगा। Root three V I cos phi किसका फॉर्मूला होता है, जल्दी से बताएंगे। रूट थ्री we आई किसका फॉर्मूला होता है। देखो एक और हमारे दोस्त आए हैं आयुष, एक बार जल्दी से उनके लिए एक बार तालियां बजा दो। उन्होंने बोला है कि सर SSC je जो जूनियर इंजीनियर है उसका पेपर कब होगा, एक बार थोड़ा सा अप्रिशिएट किया जाए। तो देख सकते हो आपका कंपटीशन किन से है, समझ सकते हो। अब आप मतलब आप बहुत बेहतरीन लेवल पर हो, आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी, इससे भी थोड़ा कॉन्फिडेंस आता है ना, ऐसी चीजों से भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जरूर बूस्टअप होता है कि यार चलो मैं इनसे तो सही हूं, कि मुझे ये पता है कि यार एग्जाम कब है, तो मतलब मेरी प्रिपरेशन इनसे काफी बेटर है। तो यहां से थोड़ा सा मोटिवेट होना है कि अच्छा मेरा कॉम्पिटिशन यहां से, मतलब मेरा सिलेक्शन इस बार होने वाला है।
कॉन्फिडेंस आ गया ना, बस यही होना चाहिए ना। चलो यहाँ पर आ जाओ फिर से। तो देखो यहाँ पर W one plus W two कितना होगा, root three V L I L into cos phi हमारे पास में रहेगा। तो ये थ्री फेज एक्टिव पावर का फॉर्मूला होता है। तो यानी कि अगर कभी भी आपसे टोटल थ्री फेज पावर पूछ लेना तो दोनों wattmeter की रीडिंग का समेशन ही होगा और कुछ नहीं होगा। तो यहां से हमारे पास में क्या है, पी ऑफ थ्री फेज जो होगा, पी ऑफ थ्री फेज वो हमारे पास में रहेगा W one plus W two, W one plus W two, ये हमारा आंसर रहेगा। तो जैसे मान लो अगर आपसे पूछ लिया जाए, कभी भी एग्जामिनर ये पूछेगा in a two wattmeter method, in a two wattmeter method, in a two wattmeter method आपसे बोल दिया जाएगा एक wattmeter कितना रीड कर रहा है, two point five kilowatt read कर रहा है, दूसरा wattmeter one point five kilowatt read कर रहा है, और आपसे पूछेगा बताओ total total three phase power कितना होगा, टोटल थ्री फेज पावर कितना होगा। तो चलिए जल्दी से बताएंगे क्या आंसर रहेगा, इसका आंसर क्या होगा अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछ ले तो। हाँ, होल टिकट कब मिलेगा यार, ये तो लगभग मान के चलो दस पंद्रह दिन पहले या मैक्सिमम बीस दिन पहले ही आपको मिलेगा। चलो जल्दी से बताओ अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ ले तो क्या आंसर होगा। तो आपको क्या करना है समझना, मैंने अभी आपको बोला है कि अगर दो wattmeter की रीडिंग दे रखी हो और आपसे टोटल थ्री फेज पावर पूछे तो बस दोनों की रीडिंग का समेशन जरूर कर लेना। तो आपका आंसर क्या आएगा हमारे पास में, इसका आंसर जो आएगा वो आएगा W one plus W two. इसका सॉल्यूशन जो होगा वो क्या रहेगा, सॉल्यूशन आप यहाँ पर लिख दीजिए, सॉल्यूशन होगा W one plus W two, दोनों की रीडिंग का आप समेशन कर लो, two point five plus one point five, answer आएगा हमारे पास में फोर किलोवाट। मान लो अगर आपको एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछ लें कि टू wattmeter मेथड में एक wattmeter इतना रीड कर रहा है, दूसरा wattmeter इतना रीड कर रहा है, अगर हम किसी एक wattmeter की प्रेशर कोइल के कनेक्शन को चेंज कर दें और अब अगर आप मुझे बताओ अब टोटल थ्री फेज पावर कितना होगा, चलिए जल्दी से बताओ। अगर आपको एग्जामिनर जो क्वेश्चन ये पूछेगा तो डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू दो wattmeter है, बट अगर हम एक काम करें किसी एक wattmeter की प्रेशर कोइल के कनेक्शन को चेंज कर दें तो बताओ अब टोटल थ्री फेज पावर कितना होगा। किसी ने देखो दिमाग लगाया, सर आपने बोला था देखो माइनस कर देना, माई मोटिवेशन ने बोला सर आपने बोला माइनस कर देना, तो सर हमारा फोर आ रहा है तो हमने माइनस फोर कर दिया तो आंसर माइनस फोर आ जाएगा। बेटा मैंने ये नहीं बोला माइनस कर देना, मैंने बोला कि जो wattmeter बोले उसकी रीडिंग को माइनस कर देना। किसी एक wattmeter का उसने बोला है तो हम हमेशा नॉर्मली लो वाली रीडिंग को माइनस करेंगे, लो वाली रीडिंग जो है वो नेगेटिव हो जाएगी, मतलब ये वाला पार्ट है वो नेगेटिव में चला जाएगा, है ना। तो ये नेगेटिव में हो जाएगा, मतलब वन पॉइंट फाइव किलोवाट है वो नेगेटिव में हो जाएगा। तो फिर जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो टू पॉइंट फाइव में माइनस वन पॉइंट फाइव को अगर आप ऐड करोगे तो आंसर आएगा वन किलोवाट, है ना। क्या आंसर आएगा, वन किलोवाट, है ना। तो आंसर मैं ये बोल रहा हूं, मैं जो बोल रहा हूं उसको सही सुनो, है ना। इसलिए मतलब मैं आपको ये बोल रहा हूं कि दो wattmeter हैं, जिसकी प्रेशर कोइल को आप चेंज करोगे उसकी रीडिंग नेगेटिव होगी, ना कि टोटल पावर नेगेटिव होगा, है ना। तो जिससे मान लो मैंने डब्ल्यू वन का डब्ल्यू वन की प्रेशर कोइल को रिवर्स किया है ना, तो इसका पावर है वो नेगेटिव हो जाएगा और कुछ नहीं है, तो इसका नेगेटिव हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर क्या बोला, जब भी आपको क्वेश्चन पूछे तो आप लोअर रीडिंग को माइनस करके फिर आप ऐड कर लेना, आंसर आएगा वन किलोवाट। क्लियर? अरे इस तरह के एग्जाम्पल ये ध्यान रखना, सारे क्वेश्चन है ना, आप लोगों ने अगर पीवाईक्यू या कहीं पर भी क्वेश्चन प्रैक्टिस किए होंगे तो आपको ये फील आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगी कि आपने इस टाइप के क्वेश्चन में मिस्टेक की होगी वहां पर, है ना। तो मैं आपको बस यही बोल रहा हूं कि आप किस टाइप के क्वेश्चन में मिस्टेक कर सकते हो, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा तो आप बस वहां सही करके आना, है ना। क्लियर? चलिए चलिए नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें इसके बाद में अगर हम बात करें तो एग्जामिनर एक तो ये क्वेश्चन पूछेगा, नहीं तो आपको क्वेश्चन ये भी पूछ लेगा कि बताओ आपके पास में टू wattmeter मेथड में जो हमारे पास में एक wattmeter इतना रीड कर रहा है, दूसरा wattmeter इतना रीड कर रहा है, बताओ आपसे बोल दिया जाएगा reactive power absorb by load कितना होगा। क्या बोला मैंने? Reactive power absorb by load कितना होगा। यहां पर वोट आप ऐसा मत कर देना जीरो, है ना। मैं यहां पर wattmeter की रीडिंग नहीं पूछ रहा हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि लोड हमारा रिएक्टिव पावर कितना एब्जॉर्ब करेगा, तो क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। यहां पर जो है विषय बोल रहे सर आंसर सही पता होते हुए भी गलत क्यों लग जाता है? बेटा that is called, जल्दी से बताओ इस टाइप की एरर को अपन क्या बोलते हैं मेजरमेंट में, जो हम आने वाले सेशन में हम पढ़ेंगे, जो आने वाले सेशन में हम पढ़ेंगे, तो इस टाइप की एरर को हम बोलते हैं ग्रॉस एरर, है ना। तो बेटा इसको, इसके लिए मैं कुछ भी हेल्प नहीं कर सकता हूं, मतलब ये मान के चलो मैं हेल्पलेस हूं इस जगह, इस जगह आपको ही ध्यान रखना पड़ेगा। ग्रॉस एरर जब भी होती है तो वो ह्यूमन मिस्टेक की वजह से होती है और आपकी मिस्टेक आप ही सुधार सकते हो। हाँ, कोई कॉन्सेप्ट अगर वीक है तो वो मैं आपको सिखा सकता हूं और कुछ नहीं। तो उसके लिए आपको मोर एंड मोर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आपको सभी को पता है ना ग्रॉस एरर को एलिमिनेट करने के लिए अपन क्या करते हैं, जल्दी से बताओ। ग्रॉस एरर को एलिमिनेट करने के लिए आप क्या करते हो, तो आप बोलते हो सर हम क्या करेंगे, आठ दस रीडिंग ले लेंगे। तो मतलब बात क्या हुआ कि एक बार आपने पढ़ा, क्वेश्चन लगाया, इनको है ना फिजिकल लाइफ में भी उतारो, है ना। टेक्निकल चीज को अगर आप अपने फिजिकल लाइफ में उतारोगे तो बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली ये इंजीनियरिंग हमारी लाइफ से रिलेटेड है। आपने एरर की, अब आपने एरर की तो आप बोलते हो ग्रॉस एरर को एलिमिनेट करने के लिए हम ध्यान रखेंगे और हम क्या करेंगे, मोर नंबर्स ऑफ रीडिंग लेंगे। तो यहां पर भी एक काम करो ना, आप जो है एक बार रिवीजन किया ग्रॉस एरर हुई, दूसरी बार फिर से करो, फिर तीसरी बार करो, आप आठ दस बार रिवीजन करो ना, कैसे फिर ग्रॉस एरर होगी। तो ग्रॉस एरर को आप कम कर सकते हो लेकिन पूरा एलिमिनेट नहीं कर सकते, है ना। तो आप ये कर सकते हो, हाँ प्रैक्टिस करना पड़ेगा, इसका मतलब यही है ना। चलो तो यहां पर अगर हम आते हैं फिर से, तो मैंने क्या बोला, डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू हमारे पास में है, यहां से आंसर बता देना। बट ये ध्यान रखना अगर वो कहीं प्रेशर कोइल के कनेक्शन रिवर्स करवाए तो एक wattmeter की नेगेटिव करके रीडिंग, फिर आप आंसर बताना। अगर वो रिएक्टिव पावर पूछेगा, ध्यान रखना ये तो मैंने एक्टिव पावर का बताया, अगर मान लो आपको एग्जामिनर यहां पर रिएक्टिव पावर का पूछ ले आंसर, तो क्या आंसर होगा?
रिएक्टिव पावर अगर आपसे पूछ ले तो रिएक्टिव पावर जो होगा वो Q आएगा, और Q का फॉर्मूला याद रख लेना root three W one minus W two, root three W one minus W two आपका आंसर होगा। अगर reactive power absorb by load आपसे पूछ लिया जाए, reactive power absorb by load, तो ये हमारा आंसर रहेगा। तो जैसा क्वेश्चन आपको एग्जामिनर पूछे, एक्टिव पावर का पूछे, एक्टिव पावर के अकॉर्डिंग आंसर बताना है, रिएक्टिव पावर का पूछे, रिएक्टिव पावर के अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला लगा देना W one minus W two. अब आप लोग सर कैसे आया, आप डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू की रीडिंग मैंने आपको लिखा ही है, आप माइनस करके सॉल्व करना, root three V I cos phi आ जाएगा, लेकिन उसको रूट थ्री से मल्टीप्लाई करने के बाद, इसीलिए ये आंसर हमारे पास में रहेगा ना। चलिए क्लास कब तक होगी? क्लास जो चलेगी मतलब मान के चलो ट्वेल्व थर्टी तक, साढ़े बारह बजे तक क्लास जो है वो आपकी चलने वाली है। अभी नॉर्मली फोर्टी फाइव मिनट और बचे हुए हैं, तब तक आपका wattmeter खत्म हो जाएगा ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये टेबल आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैं यहाँ पर लिखाने वाला हूँ। हम यहाँ पर बात करेंगे एक टेबल की, और ये टेबल याद कर लेना, मतलब आपके SSC JE एग्जाम में चांसेस है, क्वेश्चन ज्यादातर चांसेस है इसी टेबल से आने के ना, क्योंकि वो कोई बहुत ज्यादा दिमाग वाला क्वेश्चन नहीं पूछता है। इससे पहले जो मैं सारी चीजें दिमाग वाली बता रहा था, देखो जिसके पास में होगा, वैसे तो सभी के पास में है तो उनको समझ में आएगा मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, बट अगर आपको क्वेश्चन करना है रटने वाला तो ये टेबल आपको याद करनी है ना, तो समझना। देखो एग्जामिनर क्वेश्चन क्या पूछेगा, एग्जामिनर जो है वो क्वेश्चन कुछ इस तरह का पूछेगा। आपको एग्जामिनर ये बोल देगा कि अगर हमारा लोड जो है प्योरली रजिस्टिव है, क्या बोला मैंने, लोड हमारा प्योरली रजिस्टिव है, तो बताओ wattmeter वन और wattmeter टू की रीडिंग कितनी होगी। यहां पर फाइव, मैं यहां कोस फाइव की बात कर रहा हूं, यहां डब्ल्यू वन, यहां डब्ल्यू टू और यहां total three phase power W one plus W two, और यहां पर हम लिखेंगे कंक्लूजन, है ना। तो देखो यहां पर अगर आपका फाइव जीरो है, फाइव थर्टी डिग्री है, फाइव सिक्सटी डिग्री है, फाइव नाइनटी डिग्री है, यहाँ पर चार रिजल्ट की हम बात करेंगे, थर्टी, सिक्सटी एंड नाइनटी। चलिए जल्दी से बताओ कोस, अगर आपका ये ध्यान रखना, ये फाइव थर्टी, ये जो आपके पास में एंगल है इसको अपन बोलते हैं पावर फैक्टर नहीं, पावर फैक्टर एंगल बोलते हैं। पावर फैक्टर यहाँ वन होगा, यहाँ पर कितना होगा पॉइंट एट सिक्स सिक्स होगा, क्योंकि रूट थ्री बाई टू होता है ना, cos thirty degree root three by two होगा, जिसको हम बोलते हैं पॉइंट एट सिक्स सिक्स। यहां पर होगा वन बाई टू यानी कितना होगा पॉइंट फाइव, और यहां पर होगा जीरो। चलो जल्दी से बताओ, अगर मान लो आपके पास में लोड का पावर फैक्टर यूनिटी है तो बताओ दोनों wattmeter इक्वल रीड करेंगे या एक wattmeter डबल रीड करेगा, ऐसा ऑप्शन आपको दिया गया होगा, तो बताओ आंसर क्या आएगा।
तो अगर कभी भी ऐसा क्वेश्चन पूछेगा ना तो देखो यहां पर आप सबसे पहले बस ये दो इक्वेशन याद कर लो, है ना, ये दो इक्वेशन आप याद कर लो। एक इक्वेशन थी डब्ल्यू वन की, वो थी हमारे पास में V L into I L into cos of thirty minus phi, and W two जो था वो था हमारे पास में V L into I L into cos of thirty plus phi. तो ये हमारे पास में, अब देखो ये हमारे पास में अगर W one plus W two, मैंने क्या बोला, अगर फाइव जीरो हो जाए, यहां पर आप फाइव जीरो कर दो तो यहां बचेगा ओनली कोस थर्टी, और यहां पर भी लाकर फाइव जीरो कर लो, यहां पर ही बचेगा कोस थर्टी। कोस थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहां पर बचेगा इसकी value root three by two, तो डब्ल्यू वन की वैल्यू आएगी root three by two V L into I L, W two की रीडिंग होगी root three by two V L into I L, और W one plus W two होगा root three V L into I L. तो यहां से आपको क्या समझ में आ रहा है, देखो दोनों की रीडिंग बराबर दिख रही है, मतलब डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू दोनों बराबर हैं। तो क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा, क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि टू wattmeter मेथड में अगर दोनों wattmeter इक्वल रीड कर रहे हैं, अब वो क्वेश्चन ऐसा बोलेगा, आपसे बोल दिया जाएगा कि in a two wattmeter method supply voltage इतना है, फ्रीक्वेंसी इतनी है, लोड करंट इतना है। आपसे बोलेगा एक wattmeter जो है वो आपको फाइव किलोवाट रीड कर रहा है, दूसरा wattmeter है वो भी फाइव किलोवाट रीड कर रहा है, बताओ हमारे पास में लोड का पावर फैक्टर क्या होगा। अब क्या करोगे आप लोग, इस टाइप के न्यूमेरिकल को सॉल्व करने बैठोगे, है ना, इस टाइप के न्यूमेरिकल को आप सॉल्व करने बैठोगे, बहुत सारा बड़ी सी लैंग्वेज में दिया होगा, लेकिन उसको सॉल्व नहीं कर रहा है। उसने बोल दिया ना कि दो wattmeter इक्वल रीड कर रहे हैं। अब आप बोल दो सर कि अगर इक्वल रीड कर रहे हैं तो तभी पॉसिबल है जब हमारे पास में पावर फैक्टर जो है वो यूनिटी होगा, तो आंसर हमारा आंसर आ जाएगा यूनिटी। तो आपको उस तरह के न्यूमेरिकल में कैलकुलेशन नहीं करनी है ना, कैलकुलेशन नहीं करनी है। नेक्स्ट समझना, अगर आपसे बोल दिया जाए एग्जामिनर यहां पर थर्टी डिग्री पर बात करेगा, देखो थर्टी यहां पुट करो, थर्टी में से थर्टी गया जीरो, कोस जीरो की वैल्यू कितनी होती है वन, तो ये बचेगा V L into I L. यहाँ थर्टी लाकर पुट करोगे थर्टी और थर्टी सिक्सटी होगा, कोस सिक्सटी होता है one by two V L into I L. तो यहाँ पर दोनों का समेशन कर लो, three by two V L into I L होगा। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो डब्ल्यू वन जो है वो two times of W two है, या फिर आप लिख सकते हो डब्ल्यू टू जो है वो डब्ल्यू वन बाई टू है। मतलब यहां से क्या समझ में आ रहा है बताओ, अरे यहां पर एक wattmeter दूसरे का क्या कर रहा है बताओ, डबल रीड कर रहा है या हाफ रीड कर रहा है? चलो जल्दी से बताओ, यहां पर जो है ये कोस नहीं है, ये कंक्लूजन है ना, ये कंक्लूजन है, कोस नहीं है, ये कंक्लूजन है, रिजल्ट रिजल्ट है ना। चलो जल्दी से बताओ, मैंने क्या बोला, यहां पर जो है एग्जामिनर ये पूछेगा देखो मतलब मैंने क्या बोला यार, आप इंजीनियर हो है ना, इंजीनियर वाला जो है वो दिमाग लगाओ। मैंने बोला भाई तो देखो यहाँ पर हाफ या डबल है, तो देखो सबने टाइप कर दिया सर डबल है। अरे दोनों सही है यार, इंजीनियर हो, इंजीनियर वाला दिमाग लगाओ। मैंने क्या बोला कि यहाँ पर जो है इसमें कौन सा वाला रिजल्ट सही है। देखो एक wattmeter दूसरे का डबल रीड कर रहा है, या ये भी तो बोल सकते हो ना एक wattmeter दूसरे का हाफ रीड कर रहा है, तो दोनों सही है ना, दोनों सही है, डबल वाला ही सही नहीं है, दोनों सही है। इंजीनियर वाला दिमाग लगाओ, आंसर जो है आंसर दोनों ही करेक्ट होंगे। तो अगर आपसे कभी पूछ ले कि मेरा लोड का power factor point eight six six lagging है, बताओ एक वोट एक ऑप्शन होगा one watt meter reads half of another watt meter, दूसरा ऑप्शन होगा one watt meter reads double of another watt meter, next option होगा बोथ ए एंड बी। तो आंसर क्या लगाओगे, ए एंड बी लगाओगे। क्यों? क्योंकि या तो आप हाफ बोल सकते हो, नहीं तो आप डबल बोल सकते हो, दोनों स्टेटमेंट आपके पास में करेक्ट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट, इसके बाद में हम बढ़ते हैं आगे। तो अगर मैं यहाँ पर पॉइंट फाइव पर आता हूं तो यहाँ पर आपको पुट करना होगा सिक्सटी, तो कोस में से सिक्सटी जाएगा तो माइनस थर्टी बचेगा, तो थर्टी में सिक्सटी माइनस करोगे माइनस थर्टी, तो ये वैल्यू आ जाएगी root three by two V L into I L. यहां पर आप सिक्सटी पुट कीजिए, नाइनटी आ जाएगा, कोस नाइनटी जीरो होता है, तो यहां पर बचेगा दोनों का समेशन अगर आप करोगे तो ये आएगा root three by two V L into I L होगा, और यहां पर क्या आएगा, जो टोटल थ्री फेज पावर है वो डब्ल्यू वन होगा और डब्ल्यू टू जीरो होगा। तो आपको एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा in a two watt meter method, two watt meter method में अगर एक wattmeter जीरो रीड कर रहा है तो बताओ लोड का पावर फैक्टर कितना होगा, तो आंसर आ जाएगा पॉइंट फाइव। या फिर क्वेश्चन ऐसा पूछेगा in a two watt meter method एक वोट जो टोटल थ्री फेज पावर है, देखो ये डब्ल्यू क्या था, टोटल थ्री फेज पावर था, तो टोटल थ्री फेज पावर एक सिंगल wattmeter मेजर कर रहा है तो लोड का पावर फैक्टर कितना होगा, तो भी पॉइंट फाइव होगा। तो ये क्वेश्चन सारे पूछते हैं ना, यहाँ पर से बहुत सारे क्वेश्चन बना सकता है, एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह का क्वेश्चन जो है वो बनाना चाह रहा है। सिक्सटी डिग्री एंगल पूछेगा, सिक्सटी डिग्री बताना है ना, पावर फैक्टर पूछेगा पॉइंट फाइव बताना। अब एग्जाम में ध्यान रखना कि उसने क्या पूछा हुआ है, उसके अकॉर्डिंग अपने को आंसर लगाना है। बस आप नाइंटी अगर आप यहाँ पुट करोगे, देखो नाइंटी मतलब बचेगा माइनस सिक्सटी, तो ये आ जाएगी हमारे पास में one by two V L into I L होगा। यहाँ नाइंटी पुट करके सॉल्व करना, ये आएगा minus one by two V L into I L होगा। टोटल थ्री फेज पावर कितना होगा, जीरो होगा। तो यहां से बताओ डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, देखो ये माइनस का और ये प्लस का है, और टोटल थ्री फेज पावर कितना है, जीरो है। तो यहां से क्वेश्चन क्या पूछेगा आपसे, क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि टू wattmeter मेथड में एक wattmeter जो है दूसरे का अपोजिट रीड कर रहा है, देखो एक की रीडिंग जो है दूसरे का माइनस है, अपोजिट रीड कर रहा है, तो बताओ लोड का पावर फैक्टर कितना होगा। तो आंसर क्या लगाओगे जल्दी से बताओ।
हाँ, पीवाईक्यू में यहाँ से काफी क्वेश्चन आया है ना, इसमें से लास्ट ईयर भी किसी एक सेट में क्वेश्चन आया था, ध्यान रखना लास्ट ईयर भी I think तीन सेट में पेपर हुआ था इलेक्ट्रिकल का, उसमें दो सेट में क्वेश्चन आया था यहाँ से, तो लास्ट ईयर भी यहाँ से क्वेश्चन आया है ना। तो चलिए आंसर क्या आएगा, लोड का पावर फैक्टर जीरो होगा, पावर फैक्टर एंगल कितना होगा, नाइंटी डिग्री होगा। तो देखो एक तो या तो आप ये टेबल याद कर लो, क्या बोला मैंने, या तो आप एक टेबल याद कर लो, अगर आप ये टेबल याद नहीं करना चाहते हो तो आप इन सभी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से भी आप कर सकते हो। आप इस फॉर्मूले से कर लो जो मैंने आपको फाइव लिखाया था ना, टेन इनवर्स, अच्छा नहीं लिखाया, अभी लिखा रहा हूं मैं आपको, एक फॉर्मूला याद रखना, root three W one minus W two upon W one plus W two, W one plus W two. तो ये हमारे पास में क्या होगा, फाइव निकालने का फॉर्मूला होगा। यहां पर ये फॉर्मूला याद कर लो, आप इससे क्वेश्चन जो है वो कर लोगे। तो देखो एग्जामिनर क्वेश्चन क्या पूछेगा, आपसे बोल दिया जाए अगर एक wattmeter दूसरे wattmeter का डबल रीड कर रहे हैं तो बताओ पावर फैक्टर कितना होगा। अगर ऐसा क्वेश्चन वो पूछ लें कि एक wattmeter जो है दूसरे wattmeter का डबल रीड कर रहा है, तो एक काम करो ये कंडीशन लाकर यहां पुट कर लो। तो यहां पर डब्ल्यू वन की जगह two times of W two रख दो, तो यहां two times of W two में से एक डब्ल्यू टू गया तो डब्ल्यू टू बचेगा, ये two times of W two और plus W two three W two हो जाएगा, तो डब्ल्यू टू से डब्ल्यू टू कैंसिल हो गया, वन बाई थ्री बचेगा, ऊपर रूट थ्री और कैंसिल कर लो, वन बाई रूट थ्री बचेगा। अब इतना पता होना चाहिए टेन की value one by root three कब होती है, जब थर्टी डिग्री होता है, और थर्टी डिग्री का मतलब कितना होता है हमारे पास में, तो कोस थर्टी आप निकाल लो पावर फैक्टर। वैसे भी कर सकते हो, अब जैसा आपको अच्छा लगे आप उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन कर लेना, बट आप इस फॉर्मूले से भी कर सकते हो, है ना। चलो जल्दी से बताओ, अरे ये समझ में आ गया यार, यस नो कुछ चीजें कमी लग रही है यार यहाँ पर, है ना, ना यस नो आ रहा है ना कुछ। जल्दी से बताओ यहाँ तक चीजें समझ में आ गई, आप इस फॉर्मूले से भी कर सकते हो इन सभी क्वेश्चन को, जो कंडीशन हमें दी है आप उसको यहाँ पर अप्लाई कर दो। हाँ दीप्तांशु डेफिनेटली डियर यार, अपन हर एक फॉर्मूले को डेफिनेटली मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। मेरे अकॉर्डिंग अभी तक तो मैंने एक भी पॉइंट जो है वो यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ है कि जो मैंने टच नहीं किया हो, हर एक पॉइंट को मैं यहाँ पर टच कर रहा हूँ और इवन न्यूमेरिकल भी मैं आपको साथ में एक्सप्लेन करता रह रहा हूँ, है ना। चलिए अब हम बढ़ते हैं, यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो याद रखना। देखो यहाँ पर हमारे पास में एक चीज आपको दिख रही होगी, क्या दिख रहा है कि जैसे ही हमारे पास में ये जो रीडिंग है, ये रीडिंग आप यहाँ पर लिख दो, यहाँ पर जो है ये होगा डब्ल्यू वन की रीडिंग तो आ रही है V L into I L into cos of thirty minus five होगा, और यहाँ पर डब्ल्यू टू जो रहेगा वो रहेगा V L into I L into cos of thirty plus five, cos of thirty plus five होगा। अगर मान लो फाइव जो है वो अगर ग्रेटर देन सिक्सटी डिग्री हो तो बताओ कौन सा वाला wattmeter इसमें से नेगेटिव रीड करेगा। अगर यहां पर अगर हम बात करें कि यहां पर अगर फाइव जो है वो सिक्सटी डिग्री से ग्रेटर हो तो डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू में से किसकी रीडिंग नेगेटिव आएगी, किसकी रीडिंग जो है वो नेगेटिव आएगी।
क्या कौन सा रीडिंग जो है नेगेटिव आएगी, जल्दी से बताओ। कौन? डब्ल्यू टू, डेफिनेटली सही आंसर है कि सर अगर हमारे पास में एंगल सिक्सटी डिग्री से ग्रेटर हुआ तो ये नाइंटी प्लस समथिंग हो जाएगा, और कोस की वैल्यू हमें पता है नाइंटी के बाद में नेगेटिव होती है। तो अगर मैंने क्या बोला, इफ, ध्यान रखना, if phi जो है अगर वो सिक्सटी डिग्री से ग्रेटर हुआ, फाई सिक्सटी से ग्रेटर होने का मतलब पावर फैक्टर क्या होगा जल्दी से बताओ, ग्रेटर देन पॉइंट फाइव होगा या फिर लेस देन पॉइंट फाइव होगा, जल्दी से बताओ। अगर कोस की वैल्यू सिक्सटी से ग्रेटर होगी तो हमारा power factor less than point five होगा या ग्रेटर देन पॉइंट फाइव होगा, क्या आंसर आएगा? तो आंसर हमारे पास में आएगा लेस देन पॉइंट फाइव। तो डेफिनेटली यहां पर पावर फैक्टर हमारा होगा लेस देन पॉइंट फाइव। तो मैं बोल रहा हूं कि अगर हमारा फाइव जो है वो सिक्सटी डिग्री से ग्रेटर है तो power factor less than point five होगा। उस केस में जो वन wattmeter यानी कि डब्ल्यू टू की जो रीडिंग होगी, डब्ल्यू टू रीडिंग है वो नेगेटिव होगी। डब्ल्यू टू जो रीडिंग है वो हमारे पास में क्या होगी, नेगेटिव होगी। और अगर डब्ल्यू टू अगर नेगेटिव रीड करेगा तो इसको अगर हमें मेजर करवाना है, क्योंकि wattmeter नेगेटिव वैल्यू को रीड नहीं कर सकता है, अगर ये नेगेटिव आएगी रीडिंग तो अगर हमें उसे पॉजिटिव रीड करवाना है, तभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला था कि अगर एक wattmeter की मैं प्रेशर कॉइल का कनेक्शन चेंज कर दूं तो wattmeter नेगेटिव रीड करने लग जाता है। अगर वो नेगेटिव रीड कर रहा है तो मैं कनेक्शन चेंज कर लूं तो वो पॉजिटिव रीड करने लग जाएगा। यानी कि अगर आपके पास में ऐसा होता है then या तो हम करंट कॉइल के कनेक्शन चेंज करेंगे या फिर हम प्रेशर कॉइल के कनेक्शन चेंज करके जो है हम इन नेगेटिव रीडिंग को मेजर करवा सकते हैं। तो यहां पर ध्यान रखना डब्ल्यू टू नेगेटिव रीडिंग आ रही है तो यहां पर लिख देना this can be measured, this can be measured, this can be measured either by either by either by changing either by changing pressure coil connection, pressure coil connection, pressure coil connection और by changing current coil connection. आगे लिख देना और by changing current coil connection, और by changing current coil connection. Current coil connection को जो है वो हम क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। बट किसी एक को चेंज करना है, दोनों को अगर आप चेंज कर देते हो तो फिर से वो नेगेटिव ही रीड करेगा, फिर उसका वो पॉजिटिव रीड नहीं कर पाएगा। किसी एक को इंटरचेंज करना है। चलिए तो यहां तक ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट अगले टॉपिक पर आते हैं और वो होगा हमारे पास में error in wattmeter. Error in wattmeter. अगर मैं wattmeter के अंदर एरर की बात करूं तो देखो यहां पर जो एरर होगी वो कौन कौन सी रहेगी।
एरर जो है वो कौन कौन सी रहेगी। तो एरर के अंदर अगर हम बात करें तो यहां पर जो पहली एरर होगी वो रहेगी error due to pressure coil connection, जो मेनली जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है उसके हम बात करें तो पहला होगा error due to pressure coil connection, pressure coil connection, pressure coil connection की वजह से एरर आएगी। दूसरा हमारे पास में आएगा error due to pressure coil current, error due to pressure coil current, pressure coil current flowing through current coil, flowing through current coil, flowing through current coil. Next क्या होगा हमारे पास में, error due to error due to pressure coil inductance, pressure coil inductance. बाकी देखो एरर ड्यू टू जो है हमारे पास में टेम्परेचर भी आएगी, एरर ड्यू टू हमारे पास में स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड की वजह से भी एरर आएगी, यानी दूसरी एरर भी होगी, लेकिन मेनली क्वेश्चन यहां से आपको पूछे जाते हैं। मेनली क्वेश्चन अगर इन टॉपिक में से पूछे जाएंगे तो अगर मैं सबसे पहले बात करूं error due to pressure coil connection, अब देखो यहां पर प्रेशर कोइल कनेक्शन में फर्स्ट एरर की हम बात कर रहे हैं, error due to error due to pressure coil connection, pressure coil connection. अगर मैं प्रेशर कोइल कनेक्शन में बात करूं तो यहां पर जो है समझना, पहला मैं बात कर रहा हूं load side connection, load side connection. पहले अपन बात कर लेते हैं सोर्स साइड कनेक्शन। चलिए पहले सोर्स साइड कनेक्शन की बात कर लेते हैं, फिर हम लोड साइड कनेक्शन की बात करेंगे। अगर मान लो मैं प्रेशर कोइल को सोर्स साइड में कनेक्ट कर रहा हूं, मतलब ये करंट कोइल है, ये हमारा लोड है, और यहां पर क्या होगा, ये प्रेशर कोइल है। देखो प्रेशर कोइल सप्लाई साइड में कनेक्टेड है, तो यहां पर जो वोल्ट आपसे बोल दिया जाएगा करंट कोइल का रेजिस्टेंस आर सी है, लोड का वोल्टेज V है, लोड का करंट I है, और लोड का जो पावर फैक्टर है, लोड पावर फैक्टर है वो cos phi है। तो आपसे बोल दिया जाएगा बताओ यहां पर एरर इस टाइप के कनेक्शन को आप कहां यूज करोगे। पहला क्वेश्चन पूछेगा इस टाइप के कनेक्शन को आप कहां पर यूज करोगे, लो करंट एप्लीकेशन में या हाई करंट एप्लीकेशन में। पहले ये आंसर बताओ जल्दी से, इस टाइप के कनेक्शन को आप कहां पर यूज करना चाहोगे, जल्दी से बताओ। सोर्स साइड मतलब इसको लो करंट एप्लीकेशन में यूज करोगे या हाई करंट एप्लीकेशन में। तो ये हमारे पास में दूसरा कनेक्शन जो मैंने बनाया है, ये दूसरा कनेक्शन है हमारे पास में लोड साइड कनेक्शन। देखो प्रेशर कॉइल को मैंने लोड साइड में कनेक्ट किया है, तो यहां पर हमारा लोड होगा जिसका पावर फैक्टर cos phi होगा, करंट I होगा, लोड का वोल्टेज V होगा, ये रेजिस्टेंस हमारे पास में आर एस रहेगा। तो क्या आंसर आ रहा है, low current, low current, correct answer है। इसको हम यूज करते हैं लो करंट एप्लीकेशन में। अब बात ये आती है सर ऐसा क्यों, तो देखो यहां पर जब हम एरर का फॉर्मूला डिराइव करते हैं तो एरर का फॉर्मूला जो है आप ऐसे याद रखो कि एरर का फॉर्मूला जो होगा वो रहेगा I square into R C divide by true power into hundred.
ट्रू पावर क्या होता है, V I into cos phi, जो लोड का पावर होगा। ट्रू पावर मतलब यहां पर आएगा V I into cos phi. अब बात यह सर याद कैसे रहेगा, तो देखो याद रखने का तरीका मैं आपको बताता हूं। मैंने आपको पहले बोला था प्रेशर कोइल कहां पर कनेक्ट होती है, जहां पर कनेक्ट होती है पावर वहां का मेजर किया जाता है। तो देखो प्रेशर कोइल यहां है तो करंट कोइल का पावर भी मेजर होगा, बट करंट कोइल जो पावर कंज्यूम करेगी वो तो हमारे लिए एरर है ना, तो करंट कोइल का पावर है वही एरर है। और करंट कोइल का पावर क्या होगा, तो I square into R C कर देते हैं हम, तो मैंने ये लिख दिया I square into R C divide by true power. तो ये हमारे पास में परसेंटेज एरर का फॉर्मूला हो जाएगा। सेम यहां पर अगर हम बात करें परसेंटेज एरर की, तो परसेंटेज एरर यहां जो होगा वो आएगा V square divide by R S into P T into hundred. अब देखो इस बार यहां का पावर जो है, ये वाला जो पावर है करंट कोइल का वो मेजर नहीं होगा। जब वो प्रेशर कोइल लोड साइड में चली जाती है तो यहां का पावर है वो मेजर हो जाता है। तो ये होगा V square divide by R S into P T into hundred. तो ये दोनों एरर के फॉर्मूले याद रखना। अब यहां से आप बता सकते हो किसको हम लो करंट के लिए यूज करेंगे और किसको हम लो वोल्टेज के लिए यूज करेंगे। तो देखो यहां पर यहां पर अगर आप करंट कम रखोगे देखो एरर कम आएगी, तो इस टाइप के कनेक्शन को हम लो करंट में यूज करते हैं। इसमें अगर हम वोल्टेज कम रखेंगे तो एरर हमारे पास में कम आएगी, तो इसको हम यूज करेंगे लो वोल्टेज एप्लीकेशन में, है ना। क्या बोल रहे सर, पी डी एफ का एप्लीकेशन लगवा दीजिए, पी डी एफ का एप्लीकेशन लगवा दीजिए, मतलब रंजन बोलना क्या चाह रहे हो? पी डी एफ का बेटा पढ़ाऊंगा, पढ़ाने के बाद में क्लास खत्म होगी, खत्म होने के बाद में ये पी डी एफ फिर बनाएंगे, फिर पी डी एफ किसी के पास में जाएगी, वो पर्सन इसको अपलोड करेगा, तो इसके बीच में थोड़ा सा टाइम लगेगा और कुछ नहीं है ना। हाँ ट्रांसड्यूसर भी पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे ना। चलिए तो समझना, यहां पर मैंने क्या बोला, ये सोर्स साइड कनेक्शन है, ये हमारे पास में लोड साइड कनेक्शन है, और दोनों के अगर आपको कभी पूछ ले एग्जामिनर कि बताओ दोनों की एरर इक्वल है, तो बस कुछ नहीं करोगे आप, इन दोनों वैल्यू को आप इक्वल कर दो। एरर इक्वल है तो आप एरर को इक्वल करके भी आप अपना आंसर बता सकते हो, तो वहां से भी न्यूमेरिकल आपसे पूछेगा। तो देखो I square into R C by P T और V square by R S into P T, अगर आपकी एरर इक्वल होती है तो यहां से क्या आएगा, I square into R C divide by P T जो होगा वो होगा V square divide by R S into P T के बराबर होगा, अगर एरर इक्वल होती है तब। तो ये कैंसिल कर लो, तो यहां से फॉर्मूला आ जाएगा I square into R C equal to होगा V square divide by R S. तो बहुत बार ये रिलेशन भी आपको पूछ लेता है, नहीं तो इसके ऊपर न्यूमेरिकल पूछ लेगा। वो क्या करेगा, वो आपसे बोलेगा कि दोनों कनेक्शन में एरर इक्वल है, आपको वोल्टेज दे देगा, करंट दे देगा, आर एस दे देगा, पूछेगा बताओ करंट कोइल का रेजिस्टेंस कितना होगा, तो ऐसा न्यूमेरिकल दे सकता है ना।
चलिए समझ में आ गया। तो देखो यहां पर वाईटी पर बोल रहे हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं, आप समझ गए ना, बस आप समझ गए वो मोस्ट इंपोर्टेंट है कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। बाकी यहाँ पर अपन फोकस करते हैं। ये जैसे ही क्लास खत्म होगी, क्लास खत्म होने के बाद में आपको एप्लीकेशन पर जो है ये पीडीएफ मिल जाएगी विद इन वन आवर, है ना, वन आवर के अंदर आपको मिल जाएगी। आप वहां पर जो है एप्लीकेशन पर जाकर इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। नेक्स्ट, इसके बाद में क्या होगा, ये फॉर्मूला याद रखना। इसके बाद में आपको एग्जामिनर पूछेगा error due to pressure coil current flowing through current coil, error due to error due to pressure coil current flowing through current coil, pressure coil current flowing through current coil, flowing through current coil, flowing through current coil. तो उसको एलिमिनेट करने के लिए हम क्या करते हैं, जल्दी से बताओ। यहां पर जो है अगर आपसे बोल दिया जाए कि error due to pressure coil current flowing through current coil को मुझे एलिमिनेट करना है, तो वो कैसे एलिमिनेट करेंगे, क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। चलिए जल्दी से बताएंगे यार, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा। तो आंसर यहां पर देख रहा हूं मैं कि कंपनसेटिंग कॉइल कनेक्ट करेंगे, एकदम सही आंसर है। कंपनसेटिंग मतलब समकारी, है ना, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट अगर आपको याद रखना है, समकारी कुंडली हम इसको बोलते हैं। तो ध्यान रखना, error due to pressure coil current flowing through current coil के लिए हम क्या करते हैं, एक कंपनसेटिंग कॉइल कनेक्ट करते हैं। और वो कंपनसेटिंग कॉइल कहाँ कनेक्ट करते हैं बताओ, करंट कॉइल के सीरीज में, प्रेशर कॉइल के सीरीज में, या करंट कॉइल के पैरेलल में, या प्रेशर कॉइल के पैरेलल में, ऐसा ऑप्शन आपको दे रखा होगा। तो आंसर क्या होगा, तो इसको एलिमिनेट करने के लिए ध्यान रखना, हम यहां पर ये करंट कॉइल है, ये करंट कॉइल है, यहां पर क्या होगा, लोड होगा, यहां पर लोड होगा, और इसमें क्या होगा, एरर एरर जो होगी उस एरर को हम एलिमिनेट करने के लिए हम यहां पर एक एक्स्ट्रा कॉइल यूज करते हैं, एक्स्ट्रा कॉइल हम यूज करते हैं, और वो एक्स्ट्रा कॉइल इस तरीके से कनेक्ट रहती है। तो ये जो कॉइल है इसको हम बोलते हैं कंपनसेटिंग कॉइल, कंपनसेटिंग कॉइल। तो कंपनसेटिंग कॉइल जो है वो कहां पर कनेक्ट करेंगे, तो देखो ध्यान रखना, कंपनसेटिंग कॉइल हम कनेक्ट करेंगे कहां पर, ये जो प्रेशर कॉइल है, अगर आप देख सकते हो कि यहां से करंट जो है वो इस तरीके से रोटेट होते हुए करंट यहां पर ऐसे ही आ रहा होगा। तो प्रेशर कॉइल का करंट और कंपनसेटिंग कॉइल का करंट सेम है, तो प्रेशर कॉइल के सीरीज में होगी। कहां पर होगी, कहां पर होगी, in series with pressure coil होगी। तो ये समझ समझ लेना, करंट कॉइल के सीरीज में नहीं, प्रेशर कॉइल के सीरीज में होगी। और इसका कनेक्शन कुछ इस तरह से रहेगा ना, ये इस तरीके से कॉइल होगी, इसकी मैं बात कर रहा हूं, ये कंपनसेटिंग कॉइल है जो प्रेशर कॉइल के सीरीज में होगी। तो यहां पर लिख देना to eliminate, to eliminate above error, to eliminate above error, error, the compensating coil is connected, the compensating coil compensating coil compensating coil is used, compensating coil is used. चलिए नेक्स्ट, इसके बाद में थर्ड एरर पर हम आते हैं, error due to pressure coil connection, sorry error due to pressure coil inductance, error due to pressure coil inductance. तो नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे error due to pressure coil inductance, pressure coil inductance. चलिए एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं, पहले आप आंसर बताओ फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। आपसे बोलेगा कि अगर मान लो हमारा लेगिंग लोड है तो बताओ हमारा मीटर हाई रीड करेगा या लो रीड करेगा अगर प्रेशर कोइल का इंडक्टेंस प्रेजेंट है तो। लेगिंग लोड है तो हमारा मीटर हाई रीड करेगा या लो रीड करेगा, क्या आंसर आएगा? चलिए जल्दी से एक बार बताएंगे। यहां पर जो है मीटर हाई रीड करेगा या फिर लो रीड करेगा, क्या आंसर होगा? तो हम प्रेशर कोइल के इंडक्टेंस की भी बात कर रहे हैं ना, इस बार प्रेशर कोइल का जो इंडक्टेंस है हम उसकी बात कर रहे हैं। तो यहां पर ये हमारा wattmeter है, ये wattmeter है और यहां पर क्या होगा, लोड होगा। बट इस बार जो है हम यहां पर प्रेशर कोइल का इंडक्टेंस है वो भी हम कंसीडर कर रहे हैं। एल पी मतलब प्रेशर कोइल इंडक्टेंस है, यहां पर आर एस होगा। तो देखो यहां पर अगर कभी एग्जामिनर आपसे पूछ ले तो दो तीन चीजें याद रखनी जो यहां से क्वेश्चन बना सकता है एग्जामिनर प्रेशर कोइल के इंडक्टेंस में। तो यहां पर आंसर क्या आएगा, तो देखो यहां पर जब आप कैलकुलेट, इसका एक डेरिवेशन होता है बहुत बड़ा सा, आधे घंटे का एक डेरिवेशन होता है, बट वो डेरिवेशन नहीं करवा रहा हूं मैं, यहां पर आपको फॉर्मूला बता रहा हूं। अगर कभी आपसे पूछ लिया जाए एरर, अगर आपसे पूछ लिया जाए एरर, तो एरर हमारे पास में होता है tan phi into tan beta, tan phi into tan beta, तो ये हमारा फॉर्मूला रहेगा। अगर परसेंटेज एरर की वो बात करेगा तो इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना, ये परसेंटेज एरर का फॉर्मूला हो जाएगा tan phi into tan beta. अब फाई क्या है, तो देखो फाई और कुछ नहीं है, लोड का पावर फैक्टर कोस फाई होता है, बट यहाँ बीटा क्या है, तो ध्यान रखना बीटा की जो वैल्यू होती है वो tan inverse omega L P divide by R S होती है। इस इसके लिए आर एल सर्किट के लिए आप बीटा निकाल दो, है ना, एंगल जो निकालोगे इंपिडेंस एंगल, वही यहाँ पर बीटा होगा एक्सएल बाय are. और पता ना नेटवर्क में आप पढ़ते हो theta equal to tan inverse X by R, तो वही है ना, एक्स क्या है बताओ, तो ओमेगा इंटू एल है और डिवाइड बाय are की जगह मैंने आर एस कर दिया। तो ये हमारे पास में बीटा निकालना है, लेकिन उतना डीप में नहीं जाएगा वो, आपको बस ये फॉर्मूला पूछेगा, या तो या तो आपसे ये फॉर्मूला पूछा जाएगा एरर का फॉर्मूला क्या होगा, तो ये बता देना। अगर वो आपको ये नहीं पूछेगा तो आपसे करेक्शन फैक्टर का फॉर्मूला भी पूछ सकता है। तो यहां पर जो है एक फॉर्मूला मैं लिखा देता हूं, correction factor, correction factor Correction factor, correction factor जो है वो क्या होगा, तो समझना, करेक्शन फैक्टर जो होता है सी एफ, वो होता है true power divide by measured power का जो रेशियो होता है। ध्यान रखना, true power true power divide by क्या होगा, मेजर्ड पावर का जो रेशियो है वही होता है करेक्शन फैक्टर। तो देखो एग्जामिनर अगर थियोरेटिकली पूछेगा तो इसकी डेफिनेशन पूछ सकता है, न्यूमेरिकल पूछेगा तो बोलेगा ट्रू पावर इतना है, wattmeter ने इतना मेजर किया, बताओ करेक्शन फैक्टर कितना होगा। तो ट्रू और मेजर्ड पावर का आप रेशियो ले लोगे, वही हमारे पास में करेक्शन फैक्टर है वो आ जाएगा। क्लियर क्लियर। तो देखो यहां से आप करेक्शन फैक्टर आप निकाल सकते हो। अब यहां पर मैं एरर का फॉर्मूला जो है अगर हम बात करें तो मैंने क्या बोला, एरर का जो फॉर्मूला अभी मैंने आपको लिखा है, एरर होती है measured minus true divide by true, और इक्वल टू कितना है एरर जो है, फिर मैंने आपको फॉर्मूला लिखा है tan phi into tan beta होता है, tan phi into tan beta होता है। ट्रू पावर को उधर मल्टीप्लाई कर लो तो मेजर्ड पावर जो आएगा वो ट्रू पावर इंटू क्या होगा, ट्रू पावर इंटू क्या होगा, tan phi into tan beta होगा, tan phi into tan beta होगा। ट्रू पावर जो है उसका फॉर्मूला होता है V I into cos phi, tan phi का फॉर्मूला होगा sine phi upon cos phi, और यहां पर जो रहेगा वो रहेगा टेन बीटा। तो एक काम करो, इस कोस फाई से कोस फाई कैंसिल कर लो, तो ये आएगा V I sine phi into tan beta. तो देखो ये मेजर्ड माइनस ट्रू है, तो आप एक काम करो, आप यहां से ओनली सिर्फ मेजर्ड निकाल लो। तो मेजर्ड अगर मैं निकालूंगा तो ये माइनस नंबर को इधर ले आओ, तो true plus V I sine phi into tan beta. तो चलो ये आपको समझ में आ गया होगा, ये होगा हमारे पास में मेजर्ड पावर का फॉर्मूला। तो जल्दी से बताओ, और ये लेगिंग लोड का है, लेगिंग लोड का है, तो जल्दी से बताओ लेगिंग लोड में जो हमारा मीटर है उसका मेजर्ड पावर क्या है, वो हायर देन है ट्रू पावर या लोअर देन है। चलिए किसी ने बोला था सर नन ऑफ अबाव है, तो नन ऑफ अबाव है तो अब आप बता सकते हो नन ऑफ अबाव वाले आंसर। यहां से क्या आंसर दिख रहा है जल्दी से बताओ, क्या आंसर आएगा। तो देख सकते हो मेजर्ड पावर जो है ट्रू प्लस समथिंग है, ट्रू प्लस समथिंग मतलब ट्रू में कुछ एक्स्ट्रा एड हो रहा है, एड हो रहा है इसका मतलब ज्यादा मेजर कर रहा है। तो लेगिंग लोड में ध्यान रखना मेजर्ड पावर जो है वो ट्रू पावर से ज्यादा होता है। और अगर हम बात करें लीडिंग लोड में तो बस क्या करना है आपको, लीडिंग में यहां पर माइनस कर देना है। तो यहां से क्या आएगा, ट्रू पावर माइनस क्या होगा, V I sine phi into tan beta, tan beta. तो ये हमारे पास में रहेगा। तो यहां पर ये फॉर्मूला होगा ध्यान रखना लीडिंग लोड में, और लीडिंग लोड में जो मेजर्ड पावर होता है वो ट्रू पावर से कम होता है, तो हमारा मीटर जो है वो कम रीड करता है। तो ये क्वेश्चन है आपको एग्जामिनर पूछे, आप यहां से आंसर बता सकते हो।
जल्दी से बताओ, ये क्लियर है सभी को? अरे ये क्लियर है। तो ये ये आपके पास में जितने भी फॉर्मूले थे wattmeter के, लगभग हर एक फॉर्मूले को हमने टच किया है। हर तरह के न्यूमेरिकल थ्योरेटिकल क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि इस तरह से क्वेश्चन वो फॉर्म यहाँ पर कर सकता है। अब यहाँ पर एक और टॉपिक होता है L P F wattmeter, L P F wattmeter, L P F wattmeter. अगर मैं low power factor wattmeter की मैं बात करूं तो low power factor wattmeter का डायग्राम जरूर याद रखना कि low power factor wattmeter में जो है ये हमारी करंट कॉइल है, ये हमारी करंट कॉइल है। यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा लोड, ये होगा लोड, और यहां से क्या आएगा, एलपीएफ wattmeter में हमें कंपनसेटिंग कॉइल जो है वो हम कनेक्ट करते हैं, ये कंपनसेटिंग कॉइल है, और यहां पर प्रेशर कॉइल है, ये आरएस है। लेकिन यहाँ पर हम जो है कुछ एरर की वजह से हमें यहाँ पर कैपेसिटर में यूज करना पड़ता है, कैपेसिटर हम यूज करते हैं, ये आरएस होता है, ये एलपी होता है। तो ये हमारे पास में क्या होगा, डायग्राम रहेगा। तो ये जो डायग्राम होता है ये एलपीएफ wattmeter का होता है, low power factor wattmeter का हमारे पास में रहेगा। तो ये डायग्राम भी याद रखना कि एलपी, एक आध बार मैंने देखा है डायग्राम बनाकर जो ही पूछ लिया जाता है कि बताओ ये किसका डायग्राम है, तो आंसर आएगा एलपीएफ wattmeter का। क्लियर। अब इसके बाद में मैंने आपको एक टेबल बनवाई थी, है ना, P M M C moving iron dynamometer, आपके पास में टेबल बनी हुई होगी, तो आप उस टेबल को एक बार जरूर याद कर लेना, देख लेना। और यहां पर ध्यान रखना एक चीज जो है, अब अगर आपसे पूछ लिया जाए सबसे हाईएस्ट एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट कौन सा होता है, तो हाईएस्ट एक्यूरेट जो है अगर आप एक सानी में देखोगे पढ़ोगे, क्योंकि हम रेफरेंस बुक को ज्यादा प्रीफर मानेंगे, बाकी नेट पर अगर आप देखोगे तो हाईएस्ट आपसे बोल दिया जाएगा, हाईएस्ट एक्यूरेसी जो है वो पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट को बोलता है नेट पर अगर आप सर्च करोगे तो। लेकिन बुक्स को वो जो जितने एग्जामिनर है पेपर बनाने वाले वो नेट को सही नहीं मानते हैं, वो मानते हैं हमारे पास में रेफरेंस बुक को। तो रेफरेंस बुक में एक सानी है, उसमें लिखा हुआ है कि जो डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट है वो ज्यादा एक्यूरेट होता है ना, तो आंसर आपको डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट लगाना है। क्या बोला मैंने, समझ में आ रहा है? क्लियर? तो ई डी एम आपको लगाना है ना, डायनोमीटर आपको लगाना है। यहां पर ध्यान रखना एक छोटा सा करेक्शन है वो कर लेना। करेक्शन तो क्या कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब इसी को आप बोल सकते हो कि कुछ अलग बोलती है साइट, अलग बोलती है, हमारे पास में बुक्स अलग बोलती है। लेकिन फाइनली जो है अगर मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो फिर फाइनल वो बुक्स का आंसर है वो कंसिडर करेंगे, तो बुक्स में डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट जो है उसको एक्यूरेट ज्यादा बोला गया है। तो आप जो है चलिए क्लियर। चलिए तो इसका मतलब अगर हम बात करें तो ये हमारे पास में क्या है, एल पी एफ wattmeter, इन सभी का आप याद कर लेना। तो ये सारी चीजें मेरे अकॉर्डिंग पूरा wattmeter वाला पार्ट जो है वो रिवीजन हो चुका है। कल आप थंबनेल पर जरूर देख ले, देख लेना, बट मेरे अकॉर्डिंग जो कल के टॉपिक रहेंगे I think C R O और ऐसा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है पहले मैंने रखे हैं, एरर एंड सी आर ओ, शायद कल का टॉपिक ये होगा, है ना। तो एक बार आप देख लेना, थंबनेल में आपको शेयर कर दूंगा इवनिंग तक ग्रुप में, आ, मतलब लिंक शेयर कर दूंगा, तो कौन से टॉपिक को आपको रिवाइज करके आना है वो एक बार आप जरूर देख लेना, है ना। चलिए तो आज के लिए अपन यहीं पर एंड करते हैं और इसके आगे अपन मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you, thank you so much.